श्री गोवर धन्नाथ की वल्लभाधीश की श्यामसुंदर श्रीयमने माहादी गीता मैयागी गंगा मैयागी गुपाल लाल प्यारे की चिन्ता संता रहंता रोगे यद्पादां पुजड़े अमाद स्याना तानिजाचा रहाद प्रणे मामी गुदर यदनो क्रहतो जंतो सर्वत काति गोवे ताम हम सर्वता मंदे श्रीमन वल्डवन अंदर अग्यान तीनिदां दस्याः ज्याना जद शनाग्याः चक्षूरूं पीदितं येदं तस्मैं शनाग्याः चक्षूरूं श्री गुर्वे नमामी विदर्ये चेशे ली लाक्षिरा प्रिशाए नम् लक्ष्मी सहसली लादे सेव्यमाना कदा दिति चतुर विष्च चतुर विष्च चतुर विष्च चतुर विष्च त्रिविस्तता शडविर्विराजिते योग्सूरूं पंचिधा प्रिदेवाः नमुभगवते तस्मै कृष्च याद्वत कर्मने रूप नाम विभेदेन जगत कृड़ती योयतह सच्चिदानन्द रूपाय विष्वोत पत्यादिहे तवे तापत्र विनाशाय श्री कृष्च नाय वयम्नुमह निस्साधन जनुद्धार करण प्रकटी कृतह गोकुले सस्वरूपश्री वल्लभशरनम्ममा योंतह प्रविष्यममगाच मीमां प्रसुप्ताम संजीवयत्य खिलशक्ति धरस्वधाम्ना अन्यांशहस्त चरनश्न अनत्युगादिन प्राणान्नमू भगवते पुरुषाय तुभ्यम् पत्र उपस्थित श्रीमत भवत गीताना अदिव्य सत्संग सुधानू रस्पान करवावेला सर्वभग्यवान भगवदी जनो बेत्रन दिवसत बाकी रहा चेने गीता सत्रनी आ यात्रा एक-एक पड़ावने पार करती आगल वधी रही चे भगवाननों गायलू आ दिव्य न अलव की गीत आ भगवाननी साक्षात वाणी चे नित्य रोज आपड़े क्रमा एक अध्यायनों पाठ करिये चे अन एने कारणे गणानी अंदर अमे संस्कृत माची शकिये चे मूल पाठ करी शकिये चे एक कॉन्फिडेंस आवी रहो चे अने प्रयास मद्धा एज करो भाशांतर समझवा माटे चे पड़ा अक्षर भगवाननी वाणी ना चे जे भगवानना मुखमा थी निसरित थया चे ले प्रयास करी शूं तो चक्कस आवड़ी जशे बोली शूं दीमे दीमे शुद्धता भी जशे कोशिश करी शूं तो जरूर थी आपने सफ़ल थाईशू जो गीता जी माँ अढ़ार योग चे पड़ ओगणिस्मों योग हूं तमने कहूं छूं एचे अभ्यास योग अभ्यास योगे न माम इच्छाप तुम धनन जया अभ्यास ना योगती निश्चित आपने बधाज पाठ करता सिखे जईशूं आई आजे बारमा अध्यायनों पाठ करी बक्ति योग आने काले पंदर मों अध्याय करी शूं तो आप बधा नी पासे गीताजी छै अने घणा ने तो भारमा अध्याय तो मोधे उचे गणा लोग को गीताजी नाने कदाच अध्यायों नप करता हूं बारमा अध्यायनों प्रव्या नुपक्ति योडता ये बक्तास्त्वां पर्युपासते ये चाप्यक्षरम अभ्यत्तं तेशांके योग वित्तमाहा श्रिवगवानु वाच्य मैया वेश्यमनो येमाहां नित्ययुक्ता उपासते श्रद्धया परयो पेता स्थेमे युग्दतमामताहा ये त्वक्षरम निर्देश्यम अभ्यक्तं पर्युपासते सर्वत्रगमचिंत्यंच पूटस्थमचलंद्रुवं सन्नियम्मेंद्रियक्रामं सर्वत्रसवबुद्धयः ये प्राप्नवंतिमामेवः सर्वभूतहितेरताः क्लेशो दिकतरस्तेशाम अब्यक्ता सक्तचेतशाम अब्यक्ता ही कतिरदुखं देहवत्भीरवाप्यते ये तु सर्वाणी कर्माणी मैी सन्यस्यमत्पराहा अनन्ये नैवयोगेना मामध्यायन्त उपासते तेशामहं समुध्धरताः मृद्यु संसार सागराः भवामीन चिराथ पार्थ मैयावेशित चेतसाम मैयेव मनादस्व मै बुद्धिम निवेशय निवशिष्यसि मैयेव अत उर्द्वं नसंशय अधचित्तं समाधातं नसक्नोशे मैस्थिरं अभ्यासयोगेनततो मामिच्छाप्तुंधननजयाः अभ्यासेप्यसमर्थोसी मतकर्म परमोभवाः मदर्धम पिकर्मानी पुर्वन सिद्धीम वाप्ष्यसी अथे तदप्यसक्तोसी कर्तुमाध्योगमाश्रितः सर्वकर्म फलत्यागं ततक पुरुयतात्मवाः श्रीयोहिज्ञानम अभ्यासाः ध्यानाध्यानम विशिस्यते ध्यानात् कर्म फलत्याग स्त्यागात् शान्ती अनंतरम अद्वेष्टा सर्वभूताना मैत्रह करुणये भच निर्वमो निरहंकारह समदुखसुखक्षमी संतुष्ट सततम्योगी यतात्माद्रड निष्चयह मैयर्पितम नोबुद्धिर योमद भक्त समेप्रियह यस्मान नोद्विजते लोगो लोकान नोद्विजते चयह अर्शामर्षभयोद्वेगेर मुक्तो यस्चमेप्रियह अनपेक्स सुचिर्दक्स उदासी लोगतम्यथाह सरवारंब परित्यागी योमद भक्त समेप्रियह योनरश्यति नत्वेष्टि नशोचति नकांशति शुभा सुभपरित्यागी भक्ति मान्यस समेप्रियह समह शत्रऊच मित्रेच तथा माना पमान योह सीतो अश्न सुथ दुखेशो समह संग विवरजिताह तुल्यनिंदास्तु दिर्मवनी संतुष्टो येनकेनचित अनिकेतस्थिरमतिर भक्ति मान्मे प्रियो नरभ येतु धर्म्याम्रुतमिदं यथोतं परियुपासते बक्तास्ते तिव मे प्रियाह ओं तत्सथि श्रीमत भग्वत गीता सुथमे सत्सु प्रम्विद्यायाम् योग शास्त्रे स्री कृष्णार जनस्वादे बक्ति योगो नामा द्वाद सहस्रे कृष्णार नमस्तु बोलो गीता मैया की जये अत्रो पस्थित चिरंजिवी प्रतमेश बावा एवं श्रीमत भग्वत गीता अनुरागी सर्वेशोता जनों बहद गीतानु दर्शन अनेक प्रकार थी अनेक विचार को ये करिऊंचे अने जे जेवा द्रश्टी कौण थी गीता जीने जुए चे कंगे आपडे त्यां शास्त्रो सर्वतो मुखोई जे आएमने तमे जे तरफ थी जोडवा मांगो अर्थगटन करवा मांगो शास्त्रो जाने पोतानी सहमती आपता हो एवा लागे श्रिमत भगवद गीता ये वो एक मात्र हिंदु धर्म नो गरंत चे जेनू सव थी वधारे भाशाव मां भाशांतर थे जन जन सुदी पहुंचे जे अनेक विचार को अनेक दार्शनी को अनेक अनेक प्रकार थी गीता जीने पोताना विचार अनुसार एना अर्थगटनो करे जे जब अभ्यास योगनी वात करियें स्वयम गांधी जी अना सक्ति योग वते जारे गीता जी पर पोतानो विचारो प्रगट करया तेरे विशेश रूपे अना सक्ति उपर भारापी अने अना सक्ति योग रूपे पोतानी व्याख्या प्रगट करें इरते विनोबा प्रश्चन मा जयने विराम पामें एनु नाम भगवद गीता चे जो प्रार्थना थी भगवद अवतार थाए अने प्रश्ण थी गरंथनू अवतरन थाए जारे जारे प्रार्थना करी चे भक्तोय त्यारे भगवाने अवतार लिधा चे अने जारे जारे भक्तोय प्रश्णों करया चे त्यार एज भगवान गरंथ बनी ने उतरित थे आज़े दरेक गरंथो ना मूल मा कोई प्रश्ण छे अन्य धर्मों मा प्रश्ण पुछवानी ना छे अन्य हिंदो धर्मा शरुवात अथा तो ब्रह्म जिग्यासा प्रश्ण थी शरुवात थाईज कैम कैई दीते शामाटे शिष्यस्तेहं साधिमाम्त्वां प्रपन्नम शिष्य बनीने प्रश्ण पुछवानू अधिकार अर्जुने मेडवयो छे कांगे त्या भगवद गीतामा भगवान आगल कर तदविद्धी प्रणिपातेन परिप्रश्णेन सेवया उपदेक संती ते ज्यानम ज्यानिना तत्वदर्शिना तूरे गुरु पासे जाने त्या प्रश्ण कर एम भगवान पोते कहे छे येटे शिष्य बनी प्रश्ण पुछवानू अधिकार मेडव छे अर्जुने अर्जुने ज्यारे पोतानी वात करी त्यारे एम हतूं के भगवान अवणाद मारी जुड़े सहमत्थाई जशे पड़े एने खबर नहोती के सहमती नी जग्याए भगवान नी नाराजगी क्याक मलशा क्लैब्यम मास मगमपार था कि अर्जुन एटले तो वारे घडिये प्रभू । अगल कहे चें कि प्रभू आ मूंजों नी ज्यांन योगनी वाद करों बचका कर्मी योगनी वाद करों एक बाजु कोछो कर्म चडिया तो एक बाजु कोछो ग्यान चडिया तो और कर्म करता बाजु उण्यान चडिया तो अर्जुन ने एनी वात्नी सहमती भगवानना मुखे मेडवानी शंका फर्रूर में प्रयास युकरी रहा क drinks प्रश्नोंने शंका ओ नहीं तो तो सिधु कईदे करिश्य वचनम्तव यात्रा तो तेया सुधी नीचे शिश्य थी शरू थेली यात्रा सेवक पणा माजे इने विरामपा में चे शिश्य प्रश्णोत्तरी करीश के चे सेवक एतो आपनी जेवी आग्या यहले शिश्य माथी सेवक बनवुँचे आध्यात्मिक मार्ग नुँ उडधिवी करण चे सेवक बनवुँए नीचे नुस्तर न थी ए उपर नुस्तर चे एटले पुष्टी मार्ग माँ ब्रह्म समन लिदा पची आपने हम न थी किता आध्यात्मिक मार्ग में शिश्य मारूँ शिश्य मार्ग म थे उइंड़क बनवुए दास लब्धा तत्प्रसादान्मया चुत स्थितोसमी गतसंदेह करिश्ये वचनम्तव अवे आप जैम कहशो एम करिश्य शिश्यती शरू थैली आत्रा सेवक पड़ामा विराम पामेच आर जुन्ना पुछेला प्रश्णो आब प्रहु चोखवट्थी को बगवाने तो चोखव कई दिदू छे तसमाद उत्तिष्ट कोंते या युद्धा यकरतनिश्चा या युद्ध लडवान उच्छे पड़ा जानी करी ने जम कोई बहनों सागभाजी लेवा जाए ने सागभाजी वाड़ा जोड़े केवी माथ बई तु चोखव कई दे सू भाव नकी करी ने दबल दबल करो छो पिला है तो एकत भाव कि दो होए पड़ा भावे लेव होए नेटले आपने युगती करिये वही तु वीज मान पचीज मान आउ डबल दबल ना बोली चोखव के पिलो के चोखव तो कि दू दू बगवान के में चोखव कि दू चे तसमाद उत्तिष् बड़ा अर्जुन नखेल छे अर्जुन बुद्धिमान छे ने बुद्धिमान वेकती पोतानी वातनी सहमती घणी बार लोकोंने प्रश्ण न होए लोको पोतानी हामा हाँ पाड़ेवा गुरुने शोत्ता होए अटला प्रश्णों कोई समाधान करतू नथी, तानने समाधान जोईतु नथी टानने तारी हमा हाँ पाड़ेवा वेकती ने गोते चे तान्रे समाधान नथी जोईतू, तारे सहमती जोईये चे अने इतला माटे आपणे गुरु ने जे गुरु पासे जहीने समाधान न मढ़े एमा गुरु नो वाक नी काड़ो आपणे शिश्य बनीने नोता गया ए विचारू खामी आपणा शिश्यत्व माहती हुँ शिश्य बनीने न मढ़ेो वो केवल प्रश्ण लईने मढ़े ना जवाब एक क्यारे समाधान आपतुद धथी शद्धा समाधान आपएचे दरेक जवाब माए एक प्रश्ण छे तवने कोई पड़ उत्तर मढ़े जो प्रश्ण ज करवा होए अर्जुन ने प्रश्णाज करवा जए तो पछी जे उत्तरमण से माँ प्रश्णाज सोच छे जए पुछवा पुछवा नो फर्क है जम एकादसी एक खाऊ न जोई कि एका तर्श्ची मिठो न खाऊ आउत आखाऊ आणि एकधिसर मिठो न लजाए नहींbuildि की करी रिया चे तमें इच्छों के ना खाव तो चाल से एज वस्तूर तमें जुदी रिते पुछो तमें इम इच्छों के ना यहाँ पाड़े एम अरजुन पन युक्ती करियो चतुर व्यक्ती छे ने तुरंत शर्णागत न थाए एनी चतुराई बुद्धी ने एटले तो मैये वमन आधत्स्व मै बुद्धिम निवतारा आपी रमकडा पेला मने आपी दे नहीं तो आना थी तु रम्याज करिस तारी मन ने बुद्धी जो तारी पासे रहसे ने तो तुमारी वात्म स्विकार नहीं करें जे क्षणे अर्जुन ना मनमा बेसी गयू एवू लाग अर्जुन नी प्रतेक चाला की ने भगवान उडखे छे और जुन ने खबर न थी पड़ती पर भगवान जानी जाये छे क्या थी जागी रहे हूँ शिश्य थी लई सेवक सुधीनी आत्रा शे भगवान अने चर्चा तो गणी बदी निकड़ा शे बगवान जी आगल के धर्म संस्थापना अर्थायसंबद धर्मनी संस्थापना माटे आओ उचुँँँँ अने ज अर्जुन ने आश्चेरेशुटासे सर्वधर्मान परितज्य मामेकम शर्णं ब्रज़ा एक बाजुई जो के धर्मनी स्थापना माटे ऐक बदा धर्मने छोड़ी दे ले खंगे आत्मधर्म थी, मोटो भी जो कोई धर्म न थी अन एनी पाचल देज धर्म छोड़ी शकाश तो गणी बदी चरचाओ गीता-जी ने तो जेतला दृष्टी कौंधी तमें जुओ तमें जुओ इतला गीता-जी ने जे भगवान करावा इच्छे छे, ये त्या शरणांगती मा जे इने विराम पामे छे गिता जी जो दवानी दुकान मा बध्धी दवा काम नी जोए ने पर बध्धी दवा सारी जोए, कोई खराब ना होए पर आपड़े गमे ते ना खई जोए, तो आपड़ा प्रिस्क्रिप्शन मा डॉक्टर लखी आप एज खवाए एम गीता जी ने सर्व सास्त्रो बध्धी दवा काम नी जोए पर आपणे कई खवाए जे महाप्रुजी आपणे प्रिस्क्रिप्शन मा लखी ना पी होए आपणा तो कल्यान नो एच चे अईया जे चर्चा आपणे करी रहा तक ही काले आपणे जहां कथा ने मुकी हती अने त्रीजा अध्यायमा यद्यदा आचरती श्रेष्टह ततत देवे तरो जना सयत प्रमाणम कुरूते लोकस्त दनू वर्तते ए श्लोकु पर आपणे एक्विस्मा श्लोक पर कथा विराम पामी हती कि जे जे श्रेष्टियो जे जे आचरन करे छे यद्यदा आचरती श्रेष्टह ततत देवे तरो जना सयत प्रमाणम एज लोको माटे प्रमाण छे जो आपणे पन गरंथ वाची ने अध्यात्मिक मार्ग माँ चालता न थी पन कोईने सामड़ी ने या कोईनू कहू कही ने धर्म ग्रंथो द्वारा उचो परीचे मावे चे पन कोई श्रेष्ठी द्वारा आपणे धर्म माँ आकर्षित थाईये चे यहने फॉलो करिये चे लेक मोटो वर्ग समादनों फॉलोर्स चे अध्येन शिलो चो होए चे बधा गरंथो खोली ने वाची न थी शकता है आपणा धर्मनू नू नौलेज आपणने कोई गरंथ माची न थी आवियो कोई वडीलो ने सामड़िया चे कोई गुरुजन ने सामड़िया चे कोई वईष्णों नो संग करेऊ चे एना थी आपणे सिख्या चे कि पुष्टी मार्ग इटले शूँ पुष्टी मार्ग मां शूँ कराए गीता जी मां शूँ छे भागवज जी मां शूँ छे अर जो के हम धाय के कया लिवा चात्रिस्ष्मा श्लोक मा अर्जुन नी मूझनुवना आवे छे। ज्यारे जो जुँद कि अनेक पाप मा गरसीत थाए नहिए छता मानस पाप मा प्रवृत्त थाए अर्जुन चात्रिसमा श्लोक मां सुन्दर प्रश्ण करें, जाने अपना बद्धानो प्रश्ण चरता अर्जुन नो प्रश्ण नथी, आपने बद्धाने नतीते तुक आपने बदी खबर होय चे, नथी करवु हतु, छता ये पाप केम थई जाए जाया चे, ये वूं कई बल छे जे मानस ना हाथे पाप करावी ले छे अने प्रश्ण करता अर्जुन वाच अथकेन प्रयुक्तोयम पापम चरति पुरुषः अनिच्छन अपि वार्ष्णेन बला दिवनियो जित अर्जुन प्रश्ण करे छे अथकेन प्रयुक्तोयम पापम चरति पुरुषः अनिच्छन वार्ष्णेन इच्छन नोवा चेथा बला दिवनियो जित अर्ज़ी करे छे जे मानस पासे पराणें पाप करावे छे अपने हम थाए अपने पुण्य ने जानिये चे, पाप ने जानिये चे, दर्म ने जानिये चे, अधर्म ने जानिये चे, छताए अधर्म ने पाप करवा माँ जे मज़ा आवे चे, इप पुण्य करवा मा किम नथी आवगे? पुण्य माटे केम पराणे बेसाडवा पड़ेशे, ठाकोरजी माँ केम पराणे मन लगाडवा पड़ेशे, और विशेव मां मन सहज लागी जाएशे, आउ केम थाएशे, कहाई कोईक तो बढ़ हसे ने, जे मानस ने पाप तरप खेची जाएशे, और उत्तरापता भगवा जने ने लुझार। तो आने वेरी जान, कौने रजोगुण थी उत्पन थनारा काम अने क्रोधने, जो गीता जी एक कामनाओ मां थी भावनाओ तरफ लेजनारो ग्रंत छे, अने कामनाओ थी ग्रसीत जीव छे, बस एज कामनाओ भावनाओ बनी जाये, जेना केंद्र मां भगवान आवी जाये, तो एज कामनाओ उधारक बनी जाये, रजोगुण थी उत्पन थनारा काम अने क्रोध, आब अने ने वेरी जान, जे वस्तु छोडवी होएने तमारे, साउती पहला एना तरफ नफरत पैदा करवी पड़े, तमने कोई पड़ वस्तु छोडवी चे तमारा जीवन में आव अने मन्थी एना प्रत्य गलानी अने नफरत पैदा थर शेने, तो आप मेले छूट से, पने प्रेम करता करता क्या रेनी छोड़ी चे, काम है शे, कामनाओ, बानस्तने कामनाओ दोड़ावे चे, एक वस्तु यादरा को बानस्तनी आवश्यक्ताव बह उची होए चे, इच इच्छाओ दोड़ावती होए चे, गणालोगों के आम पेट माटे दोड़ू, पेट कोई ने दोड़ावती नथी, बदाने जीब दोड़ावे चे, खिचडी तो बदाने मली जाये, पने रसगुल्ला खावावे तो दोड़ू बड़े, इच्छाओ दोड़ावती होए इच्छाओ दोड़ावती नथी, तम्हें बेट चार्ट बनाओ तमरा जीबन मा, एक आवश्च्छाओ नो, एक इच्छाओ नो, तो आवश्च्छाओ नी लिस्ट भूँ नानी जीच्छाओ नी लिस्ट खुब लाबिये शे, मानस ने इच्छाओ तो बगावे चे ने, क् पिता बासे घर मा आवेऊ, केवाल आगेऊ, पिता जी, बधा सास्त्रों से खी लिधाच है, पिता जोयों कि अध्यान तो करी नावेऊ, पड़ अंकार्मन लही नावेऊ, तो पिता पुछियों कि बताव बेटा, तु बधु गुरुकुल मा बढ़ेऊ खरा, एक पिता जी, आने जा, क्यांकी जानी नाव, पछी मारी जोड़े सास्त्र चरचा कर जे, विलाने चेवों का आटला आटला सास्त्रों बढ़ेऊ, पन पापनो बापनो नाम तो कोई न थी करू, लाव सोधी नाव, गोती नाव, और निकलेऊ घरे थी, चालतो चालतो पिता जी ने, जा, सुधी पापनो बापनो गोती लो, त्या, सुधी गरे नी आओ, और चालता चालता निकलेऊ, क्या है गामनी बाहर दूर निकलेऊ, बेचार गाम आगल निकली गयो, और एक जूपडु वतु गामनी बाहर, भुक्यों तरस्यों ताप हतो, अन्ते आज पिता जी ने, बेचे गरे, पड़ एने खबर नो थी, कि आज जूपडु विजा कोई नो नहीं, गामनी सुप्रसिद्ध गणीका नो ए जूपडु हती, गामनी बाहर जूपडु बांदी ने रहती, बाहर बेठो, एक, बेक कल्लाक ने, पेली बारी मां थी जोयों, क्यों कोई ब्राह्मन नो दिकरों लागे छे, आने बाहर आवी ने भूख्यों बेठों छे, मारा आंगणे कोई ब्राह्मन पहली बाहर मारी जिन्दगी में आवया छे, आने पुण्य करवानी तक मळी छे तो सामाटे जवादों, आवे बाहर द्वार खोलियों, आने कहूं मारा मारी घरे पहली वार कोई ब्राह्मन आवया छे, आने मारी इच्छा छे के मारा घरे आप भोजन आरोग, पहलो के पेलाने भी थेओं के क्या रे भोजन क्या मळे इसी खवर हूं तो गरे ते निकली गयो, ठीक छे, ठीक छे, ब्राह्मन देवता छे, तो अशिरवाद आप माराज आपने एक छोखोट करी दो, हूं आ गामनी गणिका छो, ओहो, गणिका ने त्यानू पाणी ये माराथी ना पिवाए, हूं नहीं पिवाए, पर माराथ तमें ये निकला से ना माटे छो, तारे सु लेवा देवाच, और नाना माराज आप युवान चो जाने उत ख अगे पड़ेगे, माराज फरी आओ आउसर मने क्यारे मलसे, कौन जाने मारा घरे पहली वार भुदेव, ब्राह्मन देव आवया चे, माने सेवा करवानी तक आपो, लोगे नाना तारा घर नू पाणी थोड़ी पिवाए, माराज, आप पापनो बाप गोतवा निकला आच जी आतो क्या किटलो समय लागे पापनो बाप क्यारे मले कौने खबर अपने रस्ता मा थोड़ू काम लाग से, मारा घरे जो भोजन करो ताटली दक्षिन आप फिलाने पड़ मनमा थे हूँ के खरिकर आप आपनो बाप किटला वर्षे मले कौन जाने नू नाम क्यारे खब पड़े, किटला महिणा जाई भी ताटले किटला मास निकड़ी जाए,即ि ठीकष्के भोजन करीशु पर भोजन करी उज दृज़षी तो कि बले बले महाराद बभ कुर्पाहँ करी जही पोजन तक्यार कर वा लागी मय अनि अंदर पाटला वा मा विराजमान करया वे आपनो बाप का निकले आचो आप क्या रे आपने मले आप थोड़ू काम लाग से आपने मने बनावादो ने ठीक छे खिसे बनाओ पर पवित्रताथि बनाव जे पलाएं तो वरस निकली जाए तो वांदो न आव बोजन बदू पिर्शियों पाणी वाडी मुकियों आनि काई हाथ पकड़े माराज पापनों बाप गोतवा निकड़ा छो कौन जाने क्यारे मड़े हुँ आपने पांच जार सोना मोर आपू जो पहलो कोडियों माणा हाथे मने आरोगावाद अरे डाना आतो तुद हद करे छे जम तने कहीं कर अरे माराज पांच जार सोना मोर काम ल पीजो नहीं लेवादो अने पेला जया हाँ पाड़ी त्या गणी का एक थपाट मारे चोकी गशुकर जार माराज आपने जवाब आपूछो लोभज पापनों बाप छे आपना मनमा थी आ कामनाओ वत्ती गई वत्ती गई वत्ती गई आने आ कामनाओ पापना बाप मा मानसने प्रेरे चाए। मानस नी कामनाओनों कोई अंत न थी होतो मानश न आंत थेहाए पड़े नियिच्छाओनों अंत न थी होतो आशा पाश सताई रिबद्धा आशा ओथी बंधायलो मानस चे केट-केटली कामनाओ लईने मानस चाले चे जीवननी यात्रामा जीवन पुरु थवा आवे चे पन कामनाओ पूरी नथी थती मानस चे काम है ये श, क्रोध है ये श, आना बिजु कह युँ क्रोध जो आ नरकना द्वार कया चे त्रिविदम मागडा आव से क्रोध बने तो क्रोध छोड़ो जे छे जे थाई रहूं चे ए भगवान नी इच्छा ते थाई रहूं चे अन्य यमा पुण अमुक उमर पछी तो जो सवभाव सारो न राक्यों तो गढ़पण बहु खराब जश है गढ़पण मा एकज आकर्शन होए छे तमारों सवभाव जो सवभाव सारो हशे तो गढ़ना बधा आवी ने तमारी बाजुमा बेश से पर जो स्वभाव न सारो राक्यो अनि जेना स्वभाव सारा नती होता एना गढ़पन बहु खराब जाये जे गणाने में जोई हुँँछू पछी एकलो पड़ी जाये छे मानास कंगे ना स्वभाव ने कारण अमुक उमर थाये पछी चलावी लेता सिखो सहन करता सिखो सु हुए तमारा थी कोई सुधरेम न थी जेवा छे वा स्विकारता सिखो हुए हुए तमे सुधार वाई जैसो तो लोको तमारा थी दूर थाये जैसो सारो स्वभाव एज घड़पण नू आकरशन छे बिशाड़ो वाद करो अने क्यारे युवा नो जोड़े एम तो नहीं क्यों अमारा जमानामा है युँ कहतात समझी जाये लोकों का हुए तमारो जमानों खतम दही हो जे त गणिवार गवववेंट नू पढ़ आक फैमेली नू पिच्चर जोई है तो एक फादर हो एक मदर हो एक चुक्रन चुकरी हो है आ भारत नू फैमेली न थी आगाँ किया जसे दादा दादी क्या जसे साथ जणा जोई च जणा तो जोई है चार जणाउ पोस्टर एक ग दादा, दादी, मा, बाप दिकरों दिकरे, त्यारे एक फैमेली पोस्टर कम्पलेट था है, एटले गणिवार आपने विदेश नु अनुकरन करिये पने भारत न ए पारिवारिक न सामाजिक मा बंद बेशतु आउतू न थे, कंके या लोको कुटुम्बनी भावनाथी एटले जो दादा ने पाउत्रा नु बहु बनतू असे, एनु कारण एक अज कंके बंदे नो दुस्मन एक जोए, जे वच्चे होए, आंके बंदे ने नड़तो होए, एटले खोवन भैक्न दी जाने बंदे फ्रेंड दी जाए, मुल वाच्या तो परिवार माँ, परिवा परिवारिक जीवन बनेश, आदर्स्ता नो विचार करी कोई ने सुधारवाना प्रयास न कर, कोई आइडेल न थी, आइडेल लोको ग्रंथो मा होए, पुस्तकों मा होए, कस्चिद्या तति सिद्धे, करोडों मा कोई एकोई, बगवान पन कहेश, और इटला माटे, साधा मानस ने, मानसो आवाज विचारे, आविरिते जरडे, आविरिते जहसे, आविरिते जगडे, आविरिते जगडे, आविरिते जगडे, आविरिते जगडे, आविरिते बुले, अस्ता अस्ता रडी पडे बई मानस चे, दडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड कि अपतवा जशो ने तो एकला रही जशो चौपडी मा लखेला दिक्राने जारे निबंद आयो पप्पा विशे अने एने चौप गाइड मा वाचू एने थे तो आमारा घर मारे जे कोण छे अंग आना थी तो साव विरोधी छा तो आवा निबंद लखाए एवा व्यक्तिय हमेशा एक बिजाने चांस आपतारो तक आपतारो कोई एक घटना थी प्रेमने डोरी कापवानी उतावड न करो संसार एरिते चाले चे एक बिजाने मौको आपी न चल अवे न करतो, अवे फरिवाराऊ नहीं करिये फरिवाराऊ, एम करिने मौका आपतार हो एक बिजाने एरिते जीवन चालतो होईशे पड़ जे व्यक्ति तक नखी आदती आपी शक्तो एना संबंधो तूटी जता होईशे दमेते हूँ थयूँ तक आपवामा कंजूसाई न करो अवसर आपतार हो, एक बिजाने मौका आपतार हो पगवत गीतामा भगवान समझावेशे काम हयेश, क्रोध हयेश, क्रोधी बचो क्रोध करवानो तो बहुता मानसों न दिकाए अपने तो दासती ठाकोर जीना क्रोध करवानो दिकाए आपन नहीं क्या आजए जो आटला वरसो ती मन बदा आवलको क्यारे कुस्तामा जोएँ सव्वती जूना मां जो आजा हो तो अपड़ा मां तरु बेन लोगो सव्वती नान पनती हमने पड़कता Master क्या रेक क्रोद मां जो है जो है क्या रेक कोईनी भं झाले खराब बोलता जो है जो आपड़े ग्रंथों मां तो मां ची पर जो आपड़ा जीवन मां जा अब हुँच करोज करता हूं तमने बजाना ची कोई ये गुसों नहीं करो जो ये तो पैसों अर्थ सुरे मुड़ू बात एछे जे आपड़े भणिये छे वाचिये छे सीखीये छे इअपड़ा जीवन मां अपड़े कही रीते उतारों येनों सत्तक प्रयास करो जी कोशिश करो कोई आइडियल ठही जतू नथी प्रयास कोशिश आ भगवानना कया मा हुँच्छू पचि हुँ भग दोवाननों थयो एपचिरी बात चे कम थी कम भगवानना कया मा तो रही है सारों दिकरों कोण के वाजे कया मा हुँच्छू पढ़ा कया मा हुँच्छू आपने ने रूंधिये नती नाखवान एपोता ना स्वतंत्र विचारों थी आगपन आपणी आदर्ष्टा एक भक जीवन, जीवू होए तो तमे भगवाननी आज्या मा जीवो दास एनेज केवाए अपने प्रभुना दास बनूँच्छ तो दासनू पहलू लक्षन सुँच्छू जी आज्यांकित होए कया मा होए तो प्रयास, काम एएश, क्रोध एश, रजोगुण सव, रजोगुण थ जेटली सत्वगुण, एटले कुरोध छोडवानी कोशिष्ण करो, काम छोडवानी कोशिष्ण करो, इर्षा छोडवानी कोशिष्ण करो, सत्वगुणी थवानो प्रयास करो, मूल मा जई आपने, रजोगुण थी सत्वगुण ता, जेटलू सत्वगुण प्रधान थश रजोगुण में ती सत्वगुण मां मन आवशे ने आप मेले स्थीर थवालाख्षे सत्व तरफ, पुन्य तरफ ए आकर्षित थवालाख्षे त्यारे मनने पराणे लई जव पड़े छे एनो वर्त ए रजोगुण तमोगुण प्रदान चे जेटलु मन सात्विक थशे मन एकाग्राप मेले थवालाख्षे एटले तमे तो अभिवेक्ती ने सुधारवानी कोशिश करोच रजोगुण नी अभिवेक्ती चे काम, क्रोध, कामनाओ, इर्शाओ, क्रोध आबद अन सत्वगुण नी अभिवेक्ती चे शान्ती, एकाग्रता, प्रेम, पुण्य अंतक्कन जिटलु सत्वगुण प्रधान थशे सहज माँ पुण्य माटे प्रेम पैदा थशे प्रभु अन एक प्रकार थी अर्जुन ने समझावे छे के आ बदाने वेरी जान, अने वेरी जानिश तो जामा थी तो मुक्त थाई जैश एक्टे आपणे बदा अहियां केवल प्रेम करवाज न थी आवेर बांधवा आवेया चे अने आ सामड़ा पछी आपणे बदा आज थी रजोगुण एकले के काम आने क्रोध तरफ वेर बांधिये चे यह आपणों सत्त्रू छे एम मानी ने आपणे अपने स्विकारी शू आगर अर्जुन चोथा श्लोक मा अहियां आपणे आ त्रीजाद ध्याईने विराम तरफ लई जेए आने छेलो श्लोक ते तालिस्तमा श्लोक मा कहता कहूं एवं बुद्धे परम बुद्वा संस्तभ भ्याद मानमाना जही शत्रू महाबाव कामरूपंदुरासदम तो आ कामरूपी जह जिती शकाये उन थे जशत्रू जान यहां सुधी आनंत कामना हो तारा जीवनमा छे, तारा जीवनमा अकलेश नुद्वेक बन्याज रहे शे, एम कहीने तरी जाद्याइने विरा मापी ओम तत्सदिते शिमत भगतिता सूपने सचू ब्रह्म विद्यायाम योगस आस्त्रे शिकृष्णा अर्जुन संबादे कर्म योगो नाम तृत्योध्यायाः कृष्ण कनेयाला अधा चतृत्यायाः ज्यान कर्म सन्यासयोग शिभगवान वाच पहलो श्लो इवं विवस्वते योगं प्रोत्तावान अभ्ययं विवस्वान मन वेप्राहा मनुरिक्ष्वावेप्रवेत बगवान सुन्दर रिते समझावा लागया कि अर्जुन जो आयोग छे सौती पहला अविनाशी योग में सूर्य ने कहो सूर्य पुत्र वहिवस्वत् मन्न ने कहो ऐने अमनु योगनी परंपराचाली अर्जुन के इकमिटे प्रभु आपे अदिकाल मा सूर्य ने कहो एने ना पुत्र ने कहो एने ना इक्सवा कुने कहो आप तो हमना मारा समकाली इन जो आप क्या तो आप त्यारे क्यारे हता हैं, मने समझबान थी आउती है, आने त्यारे, अर्जुन वाच, चौतो श्लोग, अपरम भवतो जन्म, परम जन्म विवस्वता, कथमे तद्विजानिया, वमादो प्रक्तवार निते, प्रबु आप तो आमना अर्वाचिन छो, अने अवी प्राचिन अना आदीकालनी बात, आपनी बात मरे गले उतरती नथी, कई रीटे आप त्यारे कई शको, त्यारे भवान, अवे पोतानी भगवत्तानो अनुभाव करावता, पोताना भगवान पढ़ानो एसास करावता, अर्जुन ने, श्री भगवानु वाचर, बहुनी में व्यतितानी, जन्मानी तब चार जुना, ताज्य हम बेद सर्वानी, नत्वं बेथ परंतप, बहुनी में व्यतितानी, जन्मानी तब चार जुना, अर्जुन, तारा ने मारा, अनेक जन्मों थाया जा, ये दरेक जन्मों ने हुँ जानू छू, पड़ तू जान तो नथे ऐड़ या पुनर जन्म बाद, अग हिंदु धर्मनी विशेष्टा छे पुनर जन्मा अपड़े त्या, अनेक कर्मों करता करता आविये छे अनेक कर्मों करिये छे, भोगविये छे अने पची आगल जन्म लेये छे तारा नेमारा अनेक जन्मो थया छे मुँदर एक जन्म नी गथाने जाणू छो, तु जाणतो न थी अपने त्या जीवनी गती अनेक प्रकार्ती बतावी छे माकड नी जें गती एंग गिता जीमा तो कहुँ आजीवात्मा नी गती के भी जेंगे भी माकड कही रिते चाले बेपग पहला उपाड़ी ने मुखे अन्य पछी बेपग पाछड ना उपाडे एटले त्यां सुधी कहुँ कि आदे छोड़ता पहला आ जीवात्मा नव दे प्रकार्मी जीवात्मा नी गती घरुडपुराणादी न भचंत्यों गतइन सो . इपने गती बतावी छे तो यहां कहूं हूं बधाज आने जानू छो तू जानतो रथी एम कही ने आगल सात्मा श्लोक मा परमात्मा समझावता बोलेया आपन हीता जी नो इस प्रसिद्ध श्लोक ग्लानिय भरति भारत अभ्युत्था नम्म धर्मस्य तदात्मानम स्रिजाम्या आगल परित्रानाय साधुना विनाशायच दश्कृता दर्मसंस्था पनार्थाय संभवामी युगे युगे जैं आश्लोक पण जम पुरुमा विना श्लोक नी वाद करी कर्मन ने वाधिकार अस्त ए रितेज गिताजी नो आश्लोक पण सवती प्रसिद्ध अबे श्लोकों गिताजी ना लगभग लगभग बधाने अडधर दात आवडता जो यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर भव भगवान अवतार वाद नी वाद करी रहाच पछी आगड़ पुनर जन्मनी पड़ वाद करशे के जीवात्मा कै रहवेज करमनु साहरे नी गती आपड़े त्यां जो गीताजी माँ पड़ भगवान भगवान ना व्यू भगवान अवतार भगवान नी विभूती अवा जुदा जुदा प्रकारना भेद जी भगवान एच छे जो आगल विभूती योग पड़ाँ से भगवान एमा पड़ त्रण बेद गीताजी आगल केसे क्षर अक्षर पुर्शोत्तम पची भगवद अवतार नी वाद यदा यदा ही धर्मस्य गलानीर भवती यने श्रीमत भगवत्मा एते चांस कला पुंश कर्ष्नस्तू भगवान स्वयम चोविस अवतार नी जे वाद करी चे सनत कुमारों थी ले इने कल की सुधी अवत्रू धातू पड़ ती अवतार शब्द बने उपड़ थी भगवान नी नीचे आओ जीव पन आवे चे भगवान पन आवे चे बनने मा फरक ए चे जीव विवस्था थी आवे चे अने भगवान व्यवस्था ने कारणे आवे चे आवे चे आमूल भेग भगवान ने विवस्था नाथी ये बन्सन न थी ए व्यवस्था करवा माटे आवेस व्यवस्था नो एक भगवान नो आवू अने जीव आवतों न थी येने मोकला आवे ए व्यवस्थानों भाग न थी जेवा करमों करया ए प्रमाण। एटले हुँ तो गणिवार कहू के तमे वैश्णों कुडुमा तमारों जन्म थयो छे ए अकस्मात न थी ए भगवाननी व्यवस्था जे गीता जी एनू प्रमाण आवे चे सुची नाम श्रीमतां गे जेने अ सुची नाम कोई पवित्र श्रीमत ना घरे एवा घरे जन्म आपू जिया भक्ती करवानी एने बधेज व्यवस्था मला तमारों वैश्णों कुडुमा जन्म लेवूं ये तमारा अनंत जन्मों ना पुण्यों नू फोल छे आने अकस्मात न मानता कि बस अही जन्म लिद वैश्णों गर्थाई गया ना वैश्णों ना कुलमा ना तमने अकस्मात लागे छे बगवानी तो व्यवस्था चे आप रभुवे निर्धारित करी अने तमने मोखले हा छे नहीं तो ओएवा त्या जन्म मढ़े होथ कि त्यां भक्ति ना थईशके पुण्य न थईशके बगवान एवा घर मा जन्म आपयों कि जहां भक्ति करवानी अनुकुलता चे तो मान जो अनेक पुण्यों नुफळ मने वैष्णो कुल मा जन्म मढ़ी ने मले उचिते तमने एवा घरे जन्म मलेओ कि जहां अन प्रासन करावानु हतु तो ठाकोर्जी नी प्रसादी सकडी तमारा मुखबा मुखी तमे चालता थया तो आंगली पकडी ने दादा हवेली नी सीडियों चड़ावी तमे बोलता थया तो बाए ताली पाडी ने राधे राधे करता पहला बोलता सिखवाडियों आ जो थई रहे उचे तमारा जीवनमा या थई उचे तो भगवान नी इच्छा मांजो क्रपा मांजो गत जन्मना पुण्यों मांजो कि आवा कुलमा तमारो जन्म थयो एवी जग्याए तमारों जन्म थायो कि जे आजे पन तमारा घरमा कई चारों तहवार आवे कोई प्रसंग आवे तो ठाकोर्जीनों उत्सव थाये उतो गणिवार कऊ के तमारा घरमा कोई उतावले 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 ओफिस जताओ और पाचल थी कोई अवाज लगाओ नारू होए कि आजी एका दशी छे डंडवत करीने तो जाओ तो तमारी जातने भग्यशाली मांजो कि तमारा घरमा तमने तहवारो मांए कोई भगवान याद अपाव नारू छे आटो क्यों न केवाए लोको बाचे इगो आउँ जवन त्यारे टोक टोक करताओ आटो क्यों न केवाए आप प्रभूनों अवाज मांजो कि एमना रदय मां बेसी ठाकोर्जी तमने बोलावी भाग्चि शाली छो कि तमारा घरमा तमने कुई भगवान याद अपाव नारू छे फेरव नारा आटा मराव नारा तो गणा मन रपभून भगवान यादः आपक्य शालीने मलता हों इवा कुडमा तमारो जन्म छे तो भगवाननू आववू एविवस्था छे जीवनू आववू एविवस्था छे एक कर्मना बंधनों ती बंधाई न आवे हो इटले एन्ने नक्की करवानी चोईस न थी मलती भगवान जता पेला पुझे तारे क्या जन्म ले हो जे आवव पूछवा मावे शे और तो मुकलवा मावे शे आम यदा यदा ही धरमस से तो जे बात करी रहे हो तो भगवान भगवाननों व्यू भगवजी माओ तो चतर व्यू भगवानना के वासुदेव, संकरशन, परद्युम, अनिरुद्ध आवा चतर व्यू थी भगवान लीला करेश ये तु उद्यम स्वीकर्ण कापट्टेई प्रत्युम वान पत्युम सुबोधनी माँ जन्म प्रक्रण मा महाप्रुवजी बतावे चारे व्यू थी परमात्मा, चतर व्यू थी पुर्शोत्तम आवेश और त्यारे जे पुर्णा अवतार केवाई जम भगवान राम चार व्यू थी भगवान कृष्ट चतर व्यू थी पदार्या येले पुर्णा अवतार मावेश च्छो प्रकारना भगवद अवतार थाएचे हम गर्ग सहिता मा गर्ग जी बतावेचे अंशांचो श्ततरा वेश कला पूर्ण प्रकत्यते व्यासा दैश्च स्वुता स्ष्ठ परी पूर्ण तमस्वयम अच्छा प्रकार ना भगवद अवतारों मनवाम आवेश तो आम ब्रह्म, व्यू, अवतार, विभूती, विभूती योग आवशे, जो अर्जुन ने केम पसंद करेवशे, पांडवा नाम धलन जया, भगवान नी विभूती छे, भगवान ती अलग नथी, यहां तो नर नारायन रुपे जोडायलों चे भगवान साथ, जुदों नथी, पर भगवान पोते विभूती योग मां कहे जिएक पांडवों मां हूँ अर्जुन छो, अर्जुन नी सजुन पर ऐख भगवान कोई ना सार्थी यहां नथी बनता, केट गेतली विवस्षाओ ने विचार करी ने भगवान कोई नी पसंद की करता हो, कोई सदकार्य माटे भगवान तमने पसंद करे ने, तो यहां निया स्थान पर नथी बैठा, आब भगवाननी इच्छा आत अवतार अनेक प्रकार नी चर्चाओ भगवान संबंदी छे और भगवान जुदा जुदा रूपे आवे छे भूतल पर अने पुताना कार्यो पड़े दरेक कार्यो नू मूल उतेशे शू यदा यदा ही धर्मस गलानीर भवती भारता धर्मनी गलानी थाए एम तो त्रण कारण आपे भागवत जीवा प्रुथवी गाय अने माता आ त्रण ना दुखने हरवा माटे परमात्म सिस्थाफना बगवानों मुख्या उतेश से शुच्छवा माते गौन उतेश्ष्यो ने त्या जी देवा या उलांगी जवाय अपराज्म जेम और प्रुथवी धर्दी में माती आटेटेक आयों माते अबुलेंस लई जा या तमारे गार मा बेसाडी ने लई जवो होए त्यारे रेड लाइट पर नल रोकाओ तो यह पाप न थे यह अपराद न थे अबुलेंस लई रेड लाइट तोड़ी ने निकली जाए अठो नियम चे रेड लाइट मा उबारे उपर पन अबुलेंस ते जूट छे यह तमारे जारे अती एकदम जारे अवा प्रसंजोग थेई जाए आपतकाल थेई जाए जारे गणा बदा ना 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 व्यवस्थाना पड़ावानी जहे खेए जाए सउथी मोटू मारू कार बदा जैए जाए जिताब शोंदा मतैंस तो गटवा पढ़ वाँ Но कoleफ डहे साचू करता खराब था तो ये साचू साचू नथे पर खोटू करता सारू थाए शे तो ये खोटू पन साचू जे कांगे नूँ परिणाम सत्य छे अन इतला मटे गणी वार आपडे भगवाननी लीला एपड़ आपड़ आगड़ जोईशू क्या भगवाननी लीला चे कर्म नथी एनी पर खरीदवा जाओ माटी नो तो ये टकोरा कुमभार ना माथे मारो के गड़ा मारो आपड़े लोगों बगवान जोड़े वो करी कई पड़ गटना घटे ने तकोरा भगवानना माथे मारी क्या साचू घोटू आओ क्याम करिव बगवान आख बगवाननी लीला ओनू भगवान करे धर्म चे कांके आप भगवान चे सवती पेला भगवत मुद्धी स्थीर थशे ने एटले एमना लीला लीला चे कर्म न थी नमाम कर्मानी लिंपंती नमे कर्म फले भगवान कर्म करता ज न थी ये कर्मना सिद्धान तो भगवानने लागू पड़ता ज न थी यह आगल चर्चा करेश। जहर आगल चर्चा निकड़ से तो भगवान ना माथे टक्वरा मारवानी जरूर नथी जे गटनाव छे एने चकास अने यमाती सार काड़। प्रतिज्या चे भूतल पर आवानी प्रतिज्या संकल्प लईने भगवान आवे चे के मारू आवानो उद्देश्य सूच है गमेते भोगे सतनी रक्षा करवी साधूनी रक्षा करवी गमेते भोगे विनाशाये चद श्कृतां कंगा दुष्ट लोकों होई ने आखी जिन् आढ़ी गए लो रतमाथी तू धर्म नो विचार कर भगवान के अवे धर्म याद पावे गड़ा लोको होए पोते क्या थर्म पाळे हो ना होए पोते फसा ही जयान बीजानों वारो आवे ने धर्म याद पावे अरे तु तो वैश्णावन नितारा थियावा तूसे ऑखी जिन्दगी अधारम थी जीवेलाने धर्म उस्रब्द बोलवानु अधिकार रज्यतो रह तो अन्य हमेशा अधारम थीज पोते पामियु उछ है एनै पची पर पोते अधर्म ना पक्जो, तमें खोटा न हो, पर खोटा पक्षे उभारो ने, और ये पक्षे जे पाप थाए, ये ना सभागी तमें पणके वाओ, गणा महा भारत ना युद्ध मा कवरो ना पक्षे वा हता कि ए खोटा न हो ता, एमने पाप नो तू करिऊ, एमने पक्षे उभाज है, एटले बिष्मजी ने पन मरूँ पड़िऊ, द्रणाचारे ने पन मरूँ पड़िऊ, खोटो पक्ष, खोटी जे ग्याए उभाज है, कारण एनो जे नेता छे, एम पाप मा रच्चे, जेम फ्लाइट जतू हो, एने पाइलोट पाडी दे, तो तमें एने डिपेंड थाओ, एने आश्रित थाओ, तो तमें मरीच जाओ, तमें भले भूमपाड़ो मारीश भूल, मैं तो काई नती करिऊ, मैं तो टिकेट कपाई ने बेटो तो, तू एना आश्रे मा छोना, जेना आश्रे मा होईये, एननू फड़ भोगववववववववव जेना आश्रे मा आवया, घणिवार, घणा लोको, व्यक्ती सारा होई, खोटा पक्षे होई, तो इनू भोगववव वड़ें, एक टले अमेशा ये पर चकाशता रहे हो, हूह खोटी जग्या ये तो उभो न थी नै, हूह शाचो छू एनो आपने विचार करता हो ये छे पड़ों खोटा स्थाने तो उभो न थी ने एनो पड़ विचार मान से करी ले हो कानके जो अधर्मना पक्षे उभारेशो तो अधर्मना फड़ भुगवाद पड़शे बले तमे गमे तेतला साचा हो अने आउज महाबारत न इद्मा थे उचे भगवान तो पतानी प्रतिज्या परित्रानाय साधुनाम विनाशाय च दुश्कृताम धर्म संस्थापनार थाय धर्मनी स्थापना माटे संभवामी युगे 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 युगमा हूँ आउज प्रत्ते एक युग मा भगवान जुदा जुदा रूप धारन करी क्यारेक क्यारेक कोई नी अंदर प्रवेश करी कोई ने निमित बनावी और भगवान दर्वनी स्थापना करेश है एम कही और हवे भगवान चोखवट करेश है कि भगवान साधूना पक्षमा एनी रक्षा माते पापियोंने मारवा माते तोसु एक महापुरुष रजजन व्यक्ति जें कर्म करे एवा कर्मों करे चे भगवान मनुष्यनी जें तो आगड़ना श्लोक मा नौ मा श्लोक मा भगवान चो खोट करता कहे बगवान खुला सो करी दिदो हुँ आउचु मानस पन आवे छे हुँ करम करू मानस पन करम करे पर मने साधान मनुष्ट जेवो न गणी लेता मारो जन्म साधान मनुष्ट जेवो न गणी लेता मारा करमो साधान मनुष्ट जेवा न करी लेता काण के हुँ करम करतो न थी हुँ लीला करू छे आ वात जारे समझाई जेशे एक तो भगवत बुद्धी कृष्ट मा स्थापित थाई जेशे विजू भगवान अलवकिक छे एनो जन्म थतो न थी एनो प्रागट्ट थाई छे अन विजू भगवान कोई कर्म करता न थी भगवान लीला करेशे आ त्रण वस्तु समझाई शे ने तो भगवत जी सामड़वानो अधिकार संपाधन तशे अन ये न समझाईउ अन साधान मनुष्ट जेवा भगवान ने मानी लीदा तो भगवत नी दरेक लीलाओ मा भगवान माटे शंका पैदातो शे अन वास्ता वास्ता कोई क्षणे अभाव पड़ावी जैसे जो भगवान ने अने भगवान ना कर्म ने लीला ने न सम्झा जन्म कर्म चमे दिव्यम मारू जन्म दिव्य छे मारू कर्म दिव्य छे एटले के लौकिक जेवू नथी मानस जेवू नथी परम मलौकिक छे प्रभोनू प्रागट्य थाए छे गड़ी बार लोको हैं के भग बगवान ने पड़ तीर खावु पड़िव जोने कर्म तो कोई ने छोड़ता नती बगवानने कर्म बाधा करता नती एने कर्म वस्थाई जन्म लेवो पड़तो नती और कर्म वस्थाई मृत्यू थतू नती एमनू अवत्रन थाये चे और एमनू प्रयान थाये चे जन्म के दिव्यम मारा कर्मों दिव्य छे कान के हुँ कर्म करतो नथी हुँ लीला करता न जो भगवान ना चरित्र मा कर्मना सिद्धान्तों लागू पड़ता न थी लीला ना सिद्धान्तों लागू पड़े छे यले कर्मना सिद्धान्तों ना चस्मा पहरी क्यारे पन कृष्ण च करित्र ने जोवू नहीं बनने मां आस्मान जमिन नो फर्क चे नमाम कर्मानी लिंपांती नमे कर्म फले स्पुरा मने कोई कर्मों लेपता नथी ने मने कर्म कर्वानी कोई स्पुरुआये नथी मारा कर्मों दिव्य चे मारा कर्मों ने लीला के वाए चे अनायासे नहर्शा क्रियमान चेश्टा सलीला जेनु का इंटेंशन न होए केवल आनंद नी अभिवेक्ती होए जेने आपने नाटक कही नटो नाट्य धरो यता कुंता जीना शब्दों मा उतों लीला करूछू नाटक करूछू खेल करूछू अने इटला माटे ज कर्मना सिद्धांत प्रमाने जे जे वस्तु निंदनीय चे प्रमाटे एज वस्तु स्तुत्य चे जे तम्हें मंदीर है और श्याम सुन्दर भगवान की अब कोई काडो होए आने जेने काडियों को तेनी श्तुती के वाए कि अपमान के वाए कोई चोर हो ए एने तुम्हें को तू तो चोर छो तेने स्थूतिक है भाई के अपमान के भाई अपमान के भाई ने कोई चोर ने सिधा मोडा पर चोर को बोलो माखण के चुरईया की चोरी-चोरी माखण खाई गयो रे नेवबदा दौड़पत गाऊ जो कर्म होद भगवान नो चोरी करू तो निंदा के बाद कोई विलन नो बहु सारों रोल नाटक मा के पिच्चर मा करे तो एने जेल मा पुरुवा मा अवे के वर्ड मणे मुवी मां बहु सारो विरन रोल करे हो एड़ एवड मड़े एज काम एक पिचर नी बाहर जहीने समाज मां जहीने करे तो जेल मड़े तो बाहर जहीने करवू एक कर्म और स्टेज पर कर्वू एक लीला जह भगवान नाटा के टले के लीला करे जह कर्म न थी करता जो चोरी क करवानू कर्म करी उओत तो निन्दनी था ता पड़ प्रभुनी तु लीला चै औरे कोई लड़तो लड़तो भागी जाburger कि आपणी mister अल्ले स्थुती के वाई के निन्दाइ के वाई निन्दा के वाई को ऑद आन num भगवान गीजे द्वारीकानो नात मारो राजा रन छोड छे ने मने माया लगानी डे द्वारीका नोनात मारो राजारण छोड़ छे एणे मन माया लगाडी रे द्वारीका नोनात मारो राजारण छोड़ छे एणे मन माया लगाडी रे द्वारीका नोनात मारो राजारण छोड़ छे एणे मन माया लगाडी रे मने अगल आवड तू न थी, पन द्वारीकानो नात राजा रण छोड पजी आवदू गाइन तमे आत्या तो जे ने बहु गुणगान थे आजे ठाके बोग रण छोड के गुणगान? आ लीला अचे, जो ने ठाकोरजी केवा रण छोडी ने बागया, केवी एक्टिंग करी अभी प्रशंचा करो, तो प्रभु प्रसंच थे, मूल बात, कृष्ण चरित्र ने समझवा माटे, जहां सुधी माइंड मां तमारा बधाना, कृष्ण भक्ती करता पहला, कर्म अने लीला आ बन्ने नो भेद, क्लियर नी थाय ने कॉंसेप, त्यां सुधी कृष्ण चरित ने पूरो न्याई नियावी से, इटने गीता जी वांचवा भागवत जी पहला केम जरूरी छे, एक तो आ भगवान छे, इस्तिरत ही जाए, और लीला करे छे, कर्म नथी करतो, जन्म कर्म चमे दिव्यम, मारी लीला छे, दिव्य कर्मों छे, मनुस्त जेवा नतीजे, प् आटी खा दी, के भी लीला करी, बाड़क जे, एक गाता गाता आनन्द थाई जाए, आ भेद्रड थाई जो जी, इटले तो लीला करे छे, परमात्मा, इटले प्रभु जो व्रजमा, तमें को रास करया, आ करया, तमें पिछवाई कला श्रिनाच जी ने जोई छे, एक पिछवाई मां अग्यार वर्ष्ण ठाकर जी लागेत तमने, के भागता थे इनने रास करे, दान ले, ओरी खेल करे, एक इंड़ोला जुले, एक एक पिछवाई जू, के लीलानी खुबीशू छे, लीलानी औने कर्म नी किछुबीशू, कर्म मां तमें जे कर्म करो, जे आयू ना हो ए प्रमानेज कर्म थाए अने लीला मां जे वय नी आवशक्ता होए प्रभू इवा थाई अने लीला करेश ये सदा बाड़क पन चे, सदा किशोर पन चे नहीं तो अग्यार वर्षत ब्रजमा रहा चे पर चता है किशोर लीला थाई चे ब्रजमा येम था कि आवा मुटा थया क्या रहे अग्यार वर्षत ब्रजमा चे बड़ लीला मां जे स्वरूप नी आवशक्ता होए ये उस्वरूप धारण करीने प्रभू लीला जन्म कर्म चमे दिव्यम दिव्यता आथ चे सुचे दिव्यता कि जारे जीव कर्म करे येने काल कर्म सभाव तरणेनों बंधन होए और भगवान आतरणेनों अतिकर्मन करीने करे येने लीला के वाई येने कृपा के वाई तो आ लीला चे ठाकोर जी ने एटले जहवेली मां तमें दर्शन करवा जाओ तो मरियादा स्वरूप और पुष्टी स्वरूप मां भेदमनी मुख्यता शूँ मरियादा स्वरूप मां जे स्वरूप ठाकोर जी बिरातता होए एट स्वरूप एकृबा करे पर पुष्टी स्वरूप नी विशेषता है तमे जे भाव लईने आवया होए ने इवा स्वरुपन अनुभाव ठाकोर जी तमने करा वारता सहित्य में तमें जोई उचे ने फिला बाल लालन और पिला माजी ये तेल घर्षिव तो मदन मोहन लाल थाई गे कंगे नो भाव इवो हतो तमे जे भाव लईने जाओ प्रभू इवा थाईने तमने अमालाई जोई अने गीताजी नुँ प्रमाण आवद्धी बाद गीताजी ना प्रमाण ये यथा माम प्रभध्यंते ये तां सताईव बजाम्य हम जे जे रिते मने बजे जे उपने ने रिते बजोच दरेकना प्रमाण गीताजी मा छे अने लीलाव वधी भागवजी मा छे अने इतला माटे भागवजी पहला गीताजी नुँ अध्येन जरी तो जन्म कर्म चमे दिव्यम परभूनी आज दिव्यताचे अने तक्ता देह पुनर जन्म नैती मामेती सोर्जुन अने जे मारी आ अलव किकता ने जानी जाये चे एने जन्म मरणना चक्कर मा पड़ू पड़तू न थी प्रभूनी अलव किकता नो आभास या एसास जे क्षणे तमने थाई गयो कांगे सोही जानत जेहू जनाई अने जोही जानत तुमसम हो जाई कोण जानी शके जैने प्रभू जनाउगा मांगे प्रभू जैना पर कुर्पा करे एने आ अलव किकता नो आइसास थाई जाये इट एच गोपी जनों कहे चे नहीं क्या मैं आपने ओड़ लखी गोपी गीतमा गोपी जनों गाये चे नखलू गोपी का नंदनों भवाद अखिल देनी नाइ अंतरामत विखन साथितो विश्वगुप्तये सक्षव ने इवाद सात्व का तुझे बुखार ये मेरे साथ ओ श्रीनात जी आजो तमे वाट जोई गया क्यार नाइ गोपियां कहती हैं नखलू गोपी का नंदनों भवाद प्रभु हम आपको जानती है आप किवल नंद यशुदा के पुत्र ही थोड़ी हो लेकिन समस्त देधारियों के अंतर द्रश्टा हो नखलू गोपिका नंदनों भवाद अखिल देही नाम अंतरात पद्र विखनस आर्थितो वैखानस ब्रह्माजीनों मत छे वेदने खोदनार अब्रमाजी विखनसार थितो विश्वकुप्तय गूपु रक्षने धातो एनी प्रार्थना थी ब्रमाजी नी प्रार्थना थी विश्वनी रक्षा माटे सकह उदेई वाने सकह आप प्रगट थया चा सात्वताम कुले असात्वत पुल्मा अब ब्रह्मा जीनी विरंते थी विश्वनी रक्षा माटे आप पदार्या चो अमें आपने उलकी चो बस त्यक्त्वा देह पुनर जन्म नेती मामेती सोर्जुन जो प्रभू की ये अलवकिकता को जान जाता है उसे फिर से जन्म मृत्यु के चक्कर में पढ़ना नहीं पढ़ता ऐसी प्रभू की अलवकिकता है एम कही प्रभू आगड सुन्दर रीते एज बात ने आगड़ समझाओ था अग्यार माशलोकमा ये यथा माम प्रपत्यन थे तांस्तवे वर्जाम्यः मनुष्या पार्थ सर्बशाग एपार्थ ये यथा माम प्रपत्यन थे तांस्तव यो बजाम्यः जे जे रीते मने भजे झे उपनें रीते भजे जो भगवान के वां को एम करे तारो भाव जेऊ divorced नो झानमार्गी और तैस प्रभुनाशरने गया झे ए बधाने जमाड नारो, ए बधाने जगाड नारो, ए बधाने सुडाव नारो, आपडे कुण आरो गाव नारा, तो प्रभु तमने एवा थे इने मडशें, पर तमारो बाल भाव चे ये शुदा जी नो, मारा लालनने भूख लागिये शे, मारा लालनने तरस लागिये शे, तो लालन ने भूखे लागे छे तरसे लागे छे ने उंग पड़ा आवे छे प्रभूनु आ महाँ वाक्ये छे तू जे रीते मने भजिश भूपण तो ने रीते भजिश एले कोई खोटू न थी गड़ा लोगों के आ बाल कृष्णनी सेवा और भोग दरू आ तो बदू प एटलू निराकार माथी साकार तरफ जता जवाए पशी बजू जित देखूं तित श्याम मही है पशी तो जगत अईया कहें उन गिता जी में अपन भगवान कैसे योमाम पश्यती सरवत्र सरवं चमई पश्यती तस्याहम नपनश्यामी सचमेन पनश्यती गिता जी में वह संगीत वड़ावने पुछो सवर्नी बाउ आराधना करें तो हमके अवया तो साँम देखआे अमाखनी साँसे है रे हमे तो हम देखा है इ paragraphs है स्वर्डमनी साधना करें वह स्वर्ना आकार न थि । एम जाँ जाँ तमें आवाा तट्वोछ है जिट्ली साधना वत्ते आपद दोगतLY को आपकी जाए, ये शाकार बनता जाए, इसकार बनता जाए, ये इन पची निराकार थे ना, प्रेवनी अवस्थामा निराकार थी शरूत इने साकार तरफ जवाए जी तमारो जे वो भाव, तो तमें जे सिवा करो जो भोग दरो जो ए खोटू नती, शास्त प्रभुना वचन छे जो तमारो वात्सल्य भाव छे तो ए तमने ए रिते जनुभाव कराऊ छे निश्चित वाच छे एक कोई कल्पना के आपनी भावना पुड़ती रती भगवाना वचन छे जे रिते आवे सर्वदा सर्वभावेन बजनियोर जादी पर माप्रोजी को सर् इश्वरे वो छे जेने सर्वभावे भजी शकाए बाकि कोई मनुष्य मां सर्वभाव न तही शके तौमे वा माता चपिता तौमे वा तौमे वा बंधूश्य सखा तौमे वा सर्वमम देव देव तौमे मारा सर्वस्व छो गोपियो सर्वभावे भगवान ने बज़े प्रभू जे एक एवा छे जे सर्व भाव ने पुष्ट करना राज एटला माते तमारो जेवो भाव औने जे भाव छे इश्वर एवोच छे अने एज रीते ने बजवो तमे बाल कृष्टनी बाल भावे सेवा करो छो तमे खोटा न थी कोई नी मोटी मोटी फिलोसोफियों सामड़ी तमारी सेवा ने खोटी न मानी लेता जेटलो एक ज्ञानी साचो छे एटलो ज तमें भक्त तरीके साचा छे तो गड़ीवारी उती है गणालों को बहुत लॉजिक आपे नाम था एक आपने क्या इने जमान ना कोई भूख लागति जैसे ने कोई उंग आउति जैसे ने कोई निंद्राउति जैसे यशोदाबनी ने खोडा मालो ने तो ब्रूख्यों थे ओ देखे जम कोई बाज पाडोसर ने बाबाप पाड़ोसन बनीने लो तो न समझ माँ एम आपना लालन भूख्या था है असे नाराज था है खीजा है पोड़े तमने इम लागे होएने नीद आवे छे पड़ यसुदा बनीने गोदमा लोने तो लालन भधा जनुभव तमने था है पड़ कोई घ्यानी बनीने लो तो ए खवड़ाव नारो छे ए जमाण नारो चुआ कर्म आरगी बनी नेलो तो दर्स्टा भावे जोनारो एकाई करतो नथी ये तो केवल दर्स्टा भनीने जुए छे जेवो तमारों भाव ये यथामाम प्रपध्यंते कृष्ट ने जे भावे बच्छो तमने बदाद भक्तो जवा मलसे तमने सखाय मलसे गोपी ये मलस अने ज्ञानी भक्तों इबन शे उद्धव जी जेवा के कणकण मां आप छो आपनों कोने विरत आए दरेक प्रकार ना भक्तों कृष्ट ने भजेश जेवो भाव प्रभू जारे मतुरा नगरीमा प्रवेश करेश ने धनुर यग्यमा रंग मंटम मां जारे मतुरा मला नाम सनी नुणाम मरो स्री नाम स्परो मूर्तिमान गोपा नाम स्वजनों सताम ख्षिति भुजाम शास्तास अपित्रों शिशु जेवो जेनो भाव तो भगवान इवा देखाया क्रिष्ट्रनी भक्तिनी खुबी जे छे तमें जे ये तो रस छे ने अने रस ने जे वो पात्र लईने जाओ तमें पवाला मा पाणी लो तो पवाला जेव लागे थाड़ी मा लो तो थाड़ी जेवो वाटकी मा लो तो वाटकी जेवो कौन कहते हैं भगवान आते नहीं गोपियों की तरह तुम बुलाते नहीं गोपियों की तरह तुम बुलाते नहीं अच्युतं केशवं कृष्ण दामोधरं अच्युतं केशवं कृष्ण दामोधरं राम नारायनं जानकी वल्लभं आम आइकनो वाजनती भगवान संखनात करी रहाजे कौन कहते हैं भगवान खाते नहीं बेरशवरी के जैसे खिलाते नहीं अच्युतं केशवं कृष्ण दामोधरं अच्युतं केश्वं कृष्ण दामोधरं राम नारायनं जानकी वल्लभं कोन कहते हैं भगवान नाच्टे नहीं कोन कहते हैं भगवान नाच्टे नहीं कोन कहते हैं भगवान नाच्टे नहीं गोपियों की तरह तुम नाच्टे नहीं अच्युतं केश्वं कृष्ण दामोधरं राम नारायनं जानकी वल्लभं यह यथा माम प्रपद्यन्ते तांसदयों बजाम्यहं जो जिस प्रकार मेरा भजन करता है मैं भी उसको उसी प्रकार से बजता आपना बजानों अनुभव चे आपकोई वात न थी यहां बेसेला जेना घरे सेवा आशे ने दरेक न अनुभव आपने ज़रूर नसे प्रपद्यों ज़रूर नाधी लागतों ठाकोर जी आम असी रहाँ यहां असी रहाँ अचे मरक मरक गणिवारें लागया अठाकोजी ने बहुत नींद आवी रही ज़ें अठाकोजी भूख्या थे याँ आद प्रभू नाराज लागे छे हों कई ग्रिसाय लागे छे हों कई भूल चोकस थाई छे प्रभू किवा पोताने अभिव्यक्त करे छे अपड़ा सेवा करनानों बदयानों अनुभव छे आपड़ा माटे कोई कल्पना के लोजिक आपने पुष्टी मार्गी वैश्टों ने के लोजिक नी जरूर नथे प्रमान तो एने आपड़ा पड़े जने परिक्षा करवा नीच्छा होए जे प्रेम करता होए एने तो रोट ठाकोजी प्रमान आपता होई प्रभू रोट जुदा जुदा प्रकार आनुभव करावता करूं इटले ता में मानों के एक जीव कर्म करें ने बंधन लागे ने भुगव उपड़े तो मारे पड़े वाईसा बापा ना प्रभू कहे ना अने श्लोक मा समझाओ ता प्रभू बोलिया नमा कर्मानि निम्पन ती नमे कर्म फदेस प्रुहां इतिमां योभी जाना थ कर्म भिरनस बद्यते घुँ कर्मों ठी बंधाातो नथी यह जो जानि जसोतों तमे पन कर्म बंधन्मा नहीं पड़ो बगुगवां साधी भाशा मांसम्जा सुख नमां कर्मानि निम्पन ती मन है कर्भू ले पारा कर्म करता थी परच्छ लोग भगवां कर्म करे तो कर् अधर्म, आधर्म, आनु आफळ, आनु आफळ, आब दू क्यारे लागे, जारे कोई कर्म करे, जे कर्तुद नहोए निसे नू बंदन, नमे कर्म फले स्पुरुहाने, आ कर्म करवाने मने कोई स्पुरुहाई नथी, उत लीला करूँ छे, मारा आनंदने अभिव्यक्त पण जे तत्व थी, मारा आ गूड रहस्यने जानी जाये छे, एने पण कोई कर्म लागता ना थी, कर्म बंदन त्वी मुक्त थवानो प्रभुय उपाय बतावी दो, तथै वतस्य लीलेती, मतवा, चिंताम, दृतम, जेत, बहा प्रभुजी पण उपाय बतायलो छे, आ ब अधू प्रभुनी लीला चे, अन ए जानी ने जिविश, तो तू पण कर्म बंदनो मा थी मुक्त थेज़ेश, तू ए लीला नो एक भाग बनी जेश, प्रभुना ना नाटक मा तने एक रोल मली ज़ेश, पर तू आ कर्म ना प्रमाने जिविश तो बदा कर्म ना बंदनो कर्मना बंदनो थी मुक्त कौन थाई शके, अगर जे अनासक्त भावती या अकर्मने भावती अबदा कर्मों, सेवा करना रो, जे भगवत सेवा मानी ने जीवे छे न सेवा करे छे, उत्तम रीते कर्म करे, जो गीताई में कर्म ने उत्तम था, पन अनासक्त भावना, एक कमावा जाए, ये परिवार राखे, ये घर बांधे, सुखना साधनों भेगा करे, पच्छता ये कोई कर्म बंधन ने, क्या हैं? मुझ तो कमावा जाऊचु ठाकोर जी माटे, मुझ तो घर बनाऊचु प्रभु माटे, मारा स्वजनों छे प्रभु नी सेवा माटे, आद तो गीता जी नो मंत्र जी कर्मना सिद्धान नो आपे हो, आद तो फिलोसफी पुष्टी मारगी नी छे, महाप्रभु जी पंचे स्लोकी आदीमा समझावे छे, गुरम सरवात्मनात्याज्यम तचे तक तुम नशक्यते, कृष्टनार्थ तैन्नी उजीत, कृष्ट संसार मोचका, संग सरवात्मनात्याज्यम तचे तक तुम नशक्यते, स सदभी सकर्तव्य, संग संग से भेचसम, जे महाप्रभुजी ना सिद्धान तो छे याद तो छे गीता जिनू जे महाप्रभुजी समझावे छे सरण भाषा मां सेवाना माध्यम ठकी महाप्रभुजी तमने भगवत पृतियर्थ कर्म समझावे छे जे भगवान सरवच जे ज्यान आपी रहा छे जे सौथी कठीन बढ़ाने लागे चे जे गुईय चे समझाए उन थी महाप्रभुजी क्यों सलता थी तमने भगवत प्रितियर्थ कर्म करता करी दिदा एक नानकडा लालन पदरावी अने गीता जीनू आ गुईय त ज्ञान महाप्रभुजी सलता मा तमने आपे दिदा बले एक वडिल माझी जे मरजाद लाईने भगवत सेवा करे चे एवने बले गीता जी वांचा नहोंए बागवत जी वांचा नहोंए पन गीता जीना एक एक स्लोकों ने जिवी रहा चे एप्रगत गीता चें कई शकाय करनके आ फिलोसोफी ती ये जीवे चे बाकी गीता जीनु अध्यान करना रोपन आ भगवत प्रितियर्थ कर्मकरी ने जीवी शक्तों न थी बहु कठीन ने लागे चे पड़ आ कठीन उपदेश ने स्रण बनावी लेवो होए तो महाप्रभुजी ना सिद्धान्त ने जीवन नो मंतर बनावी लो कृष्ण सेवा सदाकार्या मान सीशा परामता भगवत सेवा पदरावी लो तनो वित्तजा मान सीशा परामता अने ठाकोर जी माटे जीवा नो जे एक महा मंतर महाप्रभुजी आपन ने आपयो छे जो ए रीते जीवो छो तो गीता जी ने तमें जीवी रहाज। स्रालतम उपाय, महाप्रभुजी आपन नयापया, अने आरी थाकोर जी सम्झावेचे, आगल अधारमा श्लोकमा, अने सत्तरमा श्लोकमा बगवान सम्झावता बऊश्चुंदर बाद, अकर्म विकर्म नी वाद्यकर्म, अकर्म विकर्मनी बात समझावता, सत्तर मा श्लोक मा बगवान बोलिया बगवान ने अकर्मना सिद्धान ने समझावता, एक अड़धा वाक्य मा बहु अधुद गहनों कर्मना अगती कर्मने जान, अकर्मने जान, विकर्मने जान, कर्मने जान, कर्मने जान, विकर्मने जान कर्म कर्या वगर तो क्षण वार पन रही शक्वाना न थी कर्म कर्वू न कर्वू ये आपणा हाथमाद न थी कार्म बाबत कोई question नती कि तमें कर्म करशों के नहीं करोई बे चेतने एक जी वस्तु जै कर्म वगर रहीशकवानाज नती कर्म तो तवा नात चै आगणडनी वाते चे कर्म फळनी अनि एक कर्म करवाना Intention VIKARM??? जे सास्थ्र विद्द कर्मों छै अकर्म जे कर्म कर्म करता करता पन करता भाव नहो वो आज सुत्र गीता जी आप जोइं तो के आउ कई रिते संबबे के तमे कर्म पन करता हो चता है कर्म बंधन मा फसाव निक आवी अकर्मन्नेता कई रीते प्रगट थाए कई रीते पैदा थाए के अकर्ता भाव अकर्मन्नेता अकर्ता भाव जैं पंखो चालतो है आपड़े स्वीच बन करी दिये अनो बन करी दिये, पची ये पंखो थोड़ी बार फरतो रहे छे, पर पची जे फरे छे ने नू लाइट भी लाउतू नथी, कंगे स्वीच ओफ थाई गई, एमज अहंकार नो स्वीच ओफ करवानों जे खाले, पची जे काई पन करता रहे छो, कर्मो बजा था से हवाई आ पड़े नू बिल नहीं आवे, एमज अहंकार नो स्वीच ओफ थाई जसे मैं, तब में लोगको बाए कार, वड़ो द्राथी आवी रया हो, गिरिश भाई ने दिपक भाई कार मावी रया चा, दिपक भाई कार चला वे चाने गिरिश भाई पाच्ण बेस थाजे, आन्ने स कि भी ना यॐ है और गिलिष्भाई तो सूता चे अचुतों वेखते क्या थी आभी शेकर ऑप अधिन कीने तो तो जितिकर हुआ को पुन और आ शेले तो आपकर्म करिता येू हरता में सुवी गया है bold हम्हें और ढभाभी आपिuben सीवी exertgenी तो दो कि कर्म करता है। क्या आप से और कर्म करता रहीं तो अकर सब्सस yeah कि कर्म कर्ता कर्ता कर्म पंधने न लागे और कर्म पंधन लागता नथी चता है गहनो कर्मना गति कर्मनी गतिने समझू बहु कठीन जै आपने क्यारे सेनू फल मड्यू यह आपने जानी शक्ता नथी अन्ने जानी शक्ता नथी यह वधारे मुझ्जु आई यह बगवान जो आम चार्ट आपी देन आपने जन्नी साथे क्या कर्मों ना फड़ भगोवान तो आपने इतलो व तकलिफ आपने त्या थाए का एकाउंट ना हिसाब मड़ता नथी कांगे साधान गति माँ बेने बे चार थाए पड़ कर्वना सिद्धान तो माँ बेने बे चार क्यारे मेल खाए खबर पड़ती नथी अब उजुदू छे एक पिता एना दिक्रा ने पुछू पुछू ने क्या बेने बे चार अज कें थाए त्यारे ने पिता है बहु सुंदर उत्तर आपयों का बेटा त्यारे कोई ने जारे चार आपा ना होए त्यारे बेने बे त्रण करी ने तु एक ओछो ना पी दे और त्यारे जारे कोई नी पासे लेवा ना होए त्यारे बेने बे प कोई ने आपी नथी शेकवाना, एक बधारे लई शेकवाना, कर्मनी गति अती गहन जे, एले समझ भी युवई पुरानों मा ने, वी कथा कहता, कि कर्म क्या कोई ना पुकारता हो, वी कोई ना तम्हें जानता नहों ने, तो युझ ना विशे बोलो ए नहीं खराग़, का य कोईना मेटे खोटु मंतव्य आपकू एपन बंधन चाया कर्वनी गती एवी पुरानों मा कथा गेता के त्रण मित्रों होता राजा प्रधान और सिपाई ना अन्न त्रणे ना युवान दिक्राव मित्र एकवार जंगल मा शिकार करवा गया और बहु मौडू थाइगू कर अन्दारू थाईगो घरे तो जवासे नहीं एवकरी आ विशाल वुक्षय नी निचे उभारे जी अन्न उभारे गया अन्न एमा थी जे प्रधान नो दिक्रों ते पक्षीन आवाज जानतों और बे एक कागडों ने कागडी उपर आवी ने बैठा कागडा ने पुछी उ तो में आट्रू पॉडू केम थायो त्यारे पिला कागडाय केऊ के एक नगर मां गयो तो ने त्याहें को विशित्र गटना गटी आवात करी लेपर प्रधाने कहूं आ बेजना वात करी रहाचा आपने सामडी ने जहिए शू थायो तो एक राजाना दिक्रानो जन्म ने जतिया थे अने दूद नू तपेला मा दूद उकड़तु अतुने समडी ना चाच मा थी साप छुट्यो अने खीर मा पड़ी गए अने खीर आखी जहरवाली थे गए विश्वाली थे अने बपर नो समय थे और राज्य ना जेटला बालको हता राजा बदाने खीर थे गए अक्षाय राज्य मा थेओं कि आख क्यों थेओं कोनों वांक अने छेक बात गई अम्राज ना दर्बार मा थेओं कि आटला बालको मर्या तो आनू पाफ कोना मा थेना कागड़ाय के वहूं यम्रदू तो जोड़े छेक अने तो चर्चा चाली रही छे धेओं के वांक राजानो तो किनने बालकों जरम दीवा स्मटे सारू विचारीओं के मदाने कीर खवड़ाओं आप आप नाखुवू को नामा थे त्यारे यम्राजे कहूं कि काले जारे सवारे सभा भरा से त्यारे हूं नक्की करी ने कईश क्या आप आप को नामा थे ना आजे चर्चा चालते ती प्रधान ना दिकरा है सिपाई ना राजान बनने ना दिकराने कहूं कि आवी चर्चा यमलोक मा चाली रही चे तो आपड़े आजे रातना रोकाई जीए और काले यम्राज सू चुकादो आपेशे जानी ने जईए यले रातना त्रणे रोकाई गए और त्रणे रात भर त्यां बैठा चे समय पसा और झावाड़ी जोई है आव मता तो आवदा करी ने अवबना उभू करिवा यह रहतना घ्रणे खा cotton पाप न नशन piace से oops और टो टेुँटि की आया लेवा देवा नोता एंप काई कोई पुछ नोतू छताए एने न समझा न न पुछा वेगर राजा उपर पौप नाक्यों तो ये पाप आना ऊपरा गhणो कर्मणा गति ही आ कर्मनी गति goti जानता नहों नहीं तो एना विशे खराबेन बोलू तो तमने कोई वात नहीं खबर नहीं तो निवस चैनल में कोई नुज सामड़े आवे चापा मा कई वाची हो और सिधा कोई ना माटे कॉमेंट करवा लागिये ने एपन सारू नहीं एक दम थीक पाप या ना दोश माटे कोई ना उपर आरोपन नी करूँ कांके क्या के नुपाप आपन ने भुगवान आवी जा गहनो कर्मना गति कर्मनी गतियती गहन छै एम कहे आगण अनिक प्रकार नी चर्चा करता प्रभू कर्मना सिध्धान ने विवित प्रकार थी समझावी रहा छै आगण 34 माशलोक माँ भगवान कहे कि जारे आब अधा ज्यान ने प्राप्त करूओ होए त्यारे कोई गुरू जो ये ए अर्जुन तो कोई गुरू ना शर्ण माजा एम कहता परमात्मा बोलिया तत्विधी प्रणीपाते न परिप्रश्ने न शेलिवया उपदेक्षयंति ते ग्यानम ग्नालस तत्वदर्षिनाह ए तत्वदर्षिना शर्ण माजातू त्रान शरत तद विध्धी प्रणीपाते न परिपरश्णे सेवया एक सवती पहला कयों विध्धी पुर्वक्जा गुरुनी शर्णमा जवानी एक विध्धी छे जाए एकले सवती पहला प्रणाम कर एकले कि पतानों अहंकार लेने नहीं त्या जहिने अहंकार मुकी प्रणीपात कर एकनी शर्णमा जा एकनी नमस्कार कर एकनी वंदन कर जहिनी पासे ज्ञान लेवु होए एकनी वंदन करी एना माटे अहोभाव राखी ने जाओं अनि सेवया एनि सेवा कर त्यारे परिप्रश्णें पची प्रश्ण कर त्यारे तत्तो दर्श्वीत अने ज्यान आपशे गुरुना चर्ण माझवानी बाद करी जो गीता जी, नू ज्यान ए प्रभु नु दर्शन आपे छे owner दर्शन तत विद्धी । परणि पातेन परी परी प्रस्ठेन सेवया उपदेक्षन तीते ज्यानं पची ए ज्यान उपदेश कर छे गुरु मात्रन लक्षण गुरु दूरदर्शी हो जुए गुरु समदर्शी हो जुए अन गुरु पारदर्शी हो जुए जे मोटो हो जुए गुरु जेना विचारो मोटा हो जेनु आचरन मोटु हो जेना मोटाई हो जुए गुरुत्व हो जुए गुरु स्थाने बेसे लो व्यक्ति नानामन वाड़ो नहोए नानी दरश्टी वाड़ो नहोए यह नमा गुरुता जोई अने गुरुता ज्या प्राप्त थाए यह ना चर्णों ने पकड़ी ले गुरु बिन ऐसी कौन करे गुरु पर तो केट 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 आपड़े तया तो उष्टी मार्ग मा तो श्री महाप्रभुजी नू नाम सरोत्रम स्थोत्रमा गुसाई जी कहे चे गुरुवे नमा अबना बदा ना गुरुर ना स्थाने श्री महाप्रभुजी विराजमान छे अन महाप्रभुजी जेवा समर्थ गुरु मल्या होए जो श्रीनाज जी प्रभु छे वनलब महाप्रभु छे कांके जे प्रभुनू पन दान करी शके ने एज महाप्रभु के वाए अधे दान दक्षस्च महोदार चरित्रबाद जे कोई ने आपी शके उदान महाप्रभु जी आपने करी शे लोको वस्तू आपे अनाज आपे पदार्त आपे पैसो आपे आपड़ा गुरू तो पोतानू सर्वस्व आपने आपे अने अमनू सर्वस्व शूँ छे तो के श्रिनाज जी अमना सर्वस्व छे अने अमने आपने दान आपे आशे दान आपामा दक्ष छे गुरू बीन ऐसी कौन करे गुरू बीन ऐसी कृपा कौन करे गुरू बीन ऐसी कृपा कौन करे माला तिलक मनोहर बानों नेशिर छत्र ख़दे गुरु विए ऐसी क्रिपकों रख़दे गुरु पुर्पा यह संभव ने संभव बनावी शकेश आपड़ा भाग्य ने बदली शकेश ज्याननों अंजनाजी आपणने दश्टी आपनारो आपणों गुरु छे अज्यानना फड़दाने फड़ी नाखी ज्याननों प्रकाश पाथनारो गुरु छे प्रभु कहे तत्तव दर्शी ए महा पुरुष्णा शर्णे जा अने अमना उपदेश्टने ग्रहन कर आम करीन परमात्मा आगलना श्लोकों मा ओगन चालीस मा श्लोक मा बगवान कहे कि आ ज्यान कोण पामी शके छे आने ए समझावता परमात्मा बोलिया जितेंद्रिय होए साधन पराण अने शद्धावान लबते ज्यानम जिग्यासु नथी पामीशक तो शद्धावान पामीशक तो शद्धावान पामीशक जिग्यासु मा जिग्यासाओन अंतज नथी होतो शंकाओन अंतज नथी आउतो शंकानू समाधान केवल शद्धाथी थाई शकेज़ा शद्धावान जेने पुछिऊ छे एना पर शद्धाशे ने तेनू एक वचन पनापण ने तारी देशे केवल गुसाई जी तो हैम केने परे अवना तो वार्ता पसंगों मा जो पूछवा आवे गादी पर चड़ी गए ओ माई ठाकवर जी नू नाम हो अने गुसाई जी इमको परे पर दूर जा अने थे तो थेऊं के गुरुदेव ठाकवर जी नू नाम आपियू अ मारा परेनो अर्थ थाय दूर जा अन ए नाम ती ठाकोर जी नजीक आवी गया और के गुसाई जी ना वचन पर शद्धा गे बागोजी मा पड़ करनो विश्वासो गुरु वाकेशो स्वस्वी इंदी नत्व भावना मनो दोष जैस्चाइव कथायाम निश्चला मति विश्वास बव मोटी वाच चै शद्धाय बव मोटी वाच चै जारे गुरु ना उपर शद्धा होए ने तारे एनू कोई पण वचन एक वचन पण पछी मोटी सेवा न मांगबाई आपने के सेवा करते हैं गूरु नी आज्या लईने सेवा करी अरे ना जे आज्या मड़े एने सेवा मानी माथे चड़ाई ले तू माडा कर तू पाठ कर तू फूल घर नी सेवा कर तू बंडार नी जे आज्या मड़ी एने सिर्मोर मानी ने एक Whereas To Medowat na Thängt कोई वालती न confuse reports मुथ आन थीव शांति संजर्णी उंचाई पर मैश आतरी आवे ०र decision पेसा आवे शांति प्लाव माएक समजणा अउछ कि टोच पर आतट salahा तुझ तुझ पर सांतित' 1.6 क् 1900Revon Adnan Gill演 divisionbacks 6 COD Thie बेटू छेने, कोई नथी एहरान करतू ने, तमें मने कें मारो छो, चारे सियाले मारता पहला एटलू कयो, शान्ती माटे उचाई जोईए, समझण नी, विचार नी, व्यवहार नी, आ उचाई पर नी बेशो ने, तो कोई पण व्यवस्था नू, व्यवहार नू, कोई संब नी, पन समझण ती शान्ती मेलाऊशो ने, तो जीवन माशान्ती आऊशा, परिस्थिती गोठवाए, व्यक्तियों गोठवाए, लोकों समझी जाए, तो नी थाए, तमें समझी जशो, तो चान्ती आऊशा, आम सुंदर रिते बहगवान समझावे छे, आगल चालिस्त पन सुंदर रिते प्रभूे समझावे आने अईया, आध्यायने आपड़े विरामापे, ओम तत्सदिती श्रिमद्वगत गीता सूपनि सत्सु ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे, श्री कृष्णा अरजुन संभादे, ज्यान कर्म सन्यास योगो नाम, चतुर्थो अ प्रभू कर्म सन्यास योग पंचम अध्याया, पहलो स्लोक अरजुन वाच, सन्यास अं कर्म नाम प्रुष्णा, उनर योगम नसं ससी, यच्छी येत योडेतम, तनमें प्रुह सुनिश्चितम प्रभू कर्म सन्यास अने कर्म योग आप अप करो छो, तो अमा अधिक कल्यान कारी कहुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ मारो ठाकोर जी राजी था, कोई निमित्त होय ने, तो कर्म करू बहु सहलू थे जाए, अत्यार सुधी पोता ने अने पोता ना लोकों ने निमित्त करया आता, पड़ जो प्रभु ने निमित्त करशो ने, तो तो हमें कर्म योगी बनी जशे, जे पुष्टी महारग नों सुन्दर शब्द छे, तत सुख नो विचार, जे मा प्रभु नो सुख होय, एज सेवा, सेवा एटले, सेव्यनु सुख, मने आउँ गमे, मने आमा मजा आवे, मने आउँ पावे, ए बदू गौण के वाए, प्रभु ने गमे छे के नी, प्रभु ने आनंद आवे छे के जे मा प्रभु ने आनंद आवे एनु नाम सेवा, सेव्यनु सुख एनु नाम सेवा, तो वैष्णवनु तो दरेक कर्म प्रभु पृतियर्त छे, आम ठाकोर जीये, यहां सरस्रिते सुन्दर रिते स्रण भाव मुचा मा समझावता, ए सिद्धान्त ने आगल, सात्मा श् जीचतात्मा विजितात्मा जितें ग्रियह, सर्वभूतात्म भूतात्मा कुर्वन नपिन लिप्यते कर्म करता करता पन कर्मा कोण लेपातू नथी एना लक्षणों परमात्माहियां बतावे शे के करी रहो चो बदूच पर कर्म बंदयने लागता नथी कौने जैने पोतानू मन वश करीली दो शे शावती पहलू लक्षण बतावियू योग युक्तो विशुद्धात्मा कर्म करता पन कर्मा लेपातो नथी कांके जाने छे कर्म हाथोती थाए छे पड़ हाथने उपाड़नारा परमात्मा छे दुरूजी पन स्तुती करे चेन जरे परमात्मानी योंतह प्रविश्च ममवाच मीमाम पसुपताम संजी वयत खिल शक्ति धरस्वदामना अरे प्रवुक रुपाकरी ने सेवा लेए छे उष्ट्रिमार्ग में यों बोलाए आजो कर्मना सिद्धान्तने महाप्रवुजी ये सेवाना माध्यम ठकी कि उस सुन्दर रित्य आपणा जीवनमा वणी दिदू छे कि मिराजता बेबाय बेना गोखलामा ठाकोर जी अने आप सरण महाप्रवुजी ये बनावी दिदू आम समझावता आगल चौद माश्लोक माँ जेवी प्रकृती इवा कर्म माँ जीव लेपाये छे आम कैने अधार माश्लोक माँ प्रवु बहु सुन्दर रिते समझावे छे विध्या विनए संपन्ने ब्राम्हने गविहस्तिनी सुनिचै वश्वपाके चै पंडिता समधर्शिन आओ ज्यानी आओ भक्त जे बद्धा माँ समान दृष्टी वाड़ो चे एनी भीतरती भेद जतो रेव भक्त कोण जे विभक्त न होए एज भक्त जेना रदे माँ भेद न होए एज भक्त जे अईया कहों भगवान समझावे छे ये क्यों छे ए गाय हाथी स्वान चांडाल बद्धामा समान दृष्टी वाड़ो चे कान के आत्मा ने जुए छे शरीर ने जोतो न थी एक कपड़ा ने जोतो न थी अंदर रहेला एप परम पुरुष्ट ने जुए छे ये जरे अश्टावक्र गीता अवी ने जरे अश्टावक्र जी आवे छे ने बदा अंगो वांका छे विद्वानों हस्वाल आगे छे ते रेस्टा वक्र कहे, मने थे उँ विद्वानों नी सभा मावयो, अहियां तो बदा चमार बैठा चे, बदा नारा थे एक से ना चमार, अरे जे चामडा ने जोता हो ये चमार अज के वाई ने, तमें बदा मारा शरीर ने चामडा ने जुओ चो, अंदर बिनला बिरा जेल आत्मा ने जुओ, जे शाश्वत चे, तेजो महे चे, ज्ञान रूप चे, परमात्मा नो अंश चे, आत्म रूप चे, आओ ज्ञानी, जे सर्वमा समान दृष्टी वाड़ो चे, सर्वमा जो नार, अखिल ब्रह्मांड मा, ये नरसी में ताना सब्दों मा कहो, अखिल ब्रह्मा दृष्टी वाड़ो, एक तूश्री हरी, जोजवे नुदू ते अनन्दवास, देहमा देवतू, पेजमा तत्वतू, शुन्यमा शदत्थे वेदवासे, पवन तो पाणी तो, भूमे तो भूधरा, व्रुक्ष थै फोली रहो, अकासे, उर्द्वमूला मधश्याखम अश्वत्थम प्राहुरव्ययम। चन्दान्स, यस्य परग्यो, आपना अवड़ा भगवदी होए। दैयारम भाईना पन सवारे तमे जोता आशो, केवी भागवजी नी नी गीताजी नी अवी महांतम बातों आपणी भाषामा, केवी सरलता थी समझावी। केवी कृपा, महाप्रभुजी केवी कृपा करी अवा गुयतम कर्मनो गहनागती, कर्म, विकर्म, आबदा कर्म योग, कर्म सन्यास। किवा सेवाना माध्यमापी आपणने सहजमा जीवता करी दिदा, अपणे गीताजी वहांच्यान होता, छताए एवा जीवन जीवता था, आचार्यों भगवदियों नी कृपा चा, सर्वमा समान द्रष्टी वाडो, सर्वमा इश्वर ने जोनारो, एज परम ज्यानी छे, आगर त्रेविष्ट माश्लोक माँ भगवान कौन सुखी थाए, एना सुन्दर रिते लक्षण अईया भगवान बतावे जैना, छेले, ओकंत्रिष्ट माश्लोक माँ सर्ष्टे अध्यायने अन्तापता कहूं, भुक्तारं यग्यत अपसां सर्वलोक महेश्वरं सुरुदं सर्वभूताना ज्यात्वा माम शांति मृच्छतु भगवत्ताना लक्षणोंने तत्वती जानी जश्रो तो परम शांती नो एशास थासे, एज जुदा जुदा रूपे रमी रहो छे, एनू स्वरूप एज मारू स्वरूप छे, एनो जंश्र मारी अंदर छे, और आवो जारे एशास थासे, तारे परम शांती नो एशास थासे, बीजु कोई न थी, एज एक छे, इशा अभाश्यम विदं सर्वम, एज जुदा जुदा रूपे क्रिडा करी रहो छे, बीजु आवे, तो पची बत आओं, देखाओं, समझाओ, समझावी दाओं, सिखवाडी दाओं, भीजु आउताज आबधाव जागे छे, एक नो ज विस्तार मान्शो, तो क्या है कोई भेद न थी, तो आत्म नस्तु कामाय सर्व प्रियम भवती, उपनीचा इटले समझावे छे, एक ज आत्मा सर्वम व्यापे लो छे, एक लेज बुदू प्रिये लागे छे, आहसास, तो आहियां पंचम अध्यायने आपड़े विरामा पिये, ओम तत्सादिती श्रीमद्वगवत गीता सूपनिच्च्च्चू ब्रह्म विध्यायाम, योग शास्त्रे श्री कृष्णा रुजन संभादे, कर्म सन्यासयोग नाम पंचम अध्याय है, बलो कृष्ण का नई आलालगी अधा सस्थ अध्याय है, आत्म सैयम योग श्री भगवानु वाच अनाश्रितक कर्म फलं कार्यं कर्म करोतिय है, ससन्यासी च योगी च न निरग निर्न चाक्रिय है, केवल अगनी ने छोड़ ना नहीं, पड़ जे कर्म फलं आश्रे, कर्म फलं इच्छा छोड़ी दे चे, साचार्त मा एज योगी अन एज सन्यासी चे, कर्म श्रे स्थ तम करे, पड़ नहीं जराय आश्रा न रह, एना माटे एनू करेलू कर्म ज फलं चे, तमे कोईने मदद करी, बस ए फलं थे यू तम ने, तमे पुन्य करी सक्या, एना थी मोटू बिजू सु ओई चके, पड़ एक करी ने सु मल से, जो ए विचार करे ओ, तो कर्यानो आनंद जतो रह शे, आपडे सारू करी सक्या एज पूर्तू चे, सारू करी ने सु मले, ए विचार योगी के सन्यासी ने आवतो न थे, फरी तमने याद अपव तमारा करेला सतकर्मों नो आनंद माणों तमारी भीतर रहेला सतगुणों नो आनंद माणों अने ए आनंद नहीं माणों अने प्रतिसाद नी प्रतिक्षा करशो तो दुख अने कलेस जिवावी जुकाई नी मले तमारा जिवू सामेवाडों क्यारे नी करी शके तमे करी शक्या एक इटली खुशी निवाज छे अपड़े एनो एशास केम नथी वाणता पेलो आटनू बोलेओ पड़ मैं सहन कर्यू सहन कर्यानों किटलो आनन छे ए नाना सुना व्यक्तिनों खेल छे लड़ी लेऊं तो ए नादान व्यक्तिनों काम छे सहन कर्वा माटे तो बहु मोटी छाती जोई साधान व्यक्तिनों काम न थी पोताना सद्गुणोंनों आनन्द नहीं माणो तो सद्गुणों बहु आरसुली टक्षे नहीं पोताना सतकर्मों नो आनंद मानो, मने जो भगवाने हाथ बधा ने आपया छे, पर मारा हाथ ने सतकर्म आपया, ए प्रभुनी मारा उपर कृपा छे, आँख बधा ने आपी छे, मारे आँख ने दर्शन आपया, ए ठाकोरजी नी कृपा छे, कान बधा ने आपया, मारा कान आपना देहने सतकर्म करवाना भगवाने अनेक वार आउसर आपया ए बदल प्रभुनो उपकार मानौ अने बांशों ने तो सतकर्म थीश्वू मल से एनो विचार गौण बनी जशें कर्मनो आनंद मानो फड़नी इच्छाप मिले जती जशें आप प्रभु एईया संझावै चै अगल परमात्मां पांचसलोक मा कहे तारो उद्धार तारे जाते करवानों चे और चठ श्लोक मा बगवान संजाई के तु आपत्मा हुघ रहत्मा प्रमात्मीत्य अोच ड्र टारोसुच Cabinet को खंधारुघ तूज तारो बंधू छे ने तूज तारो शत्रू छे विचार करो तमे तमारा दुश्मन वधारे छो के तमे तमारा मित्र वधारे छो तमे जो तमारू पतन करवा मां लागया हो तो तमे तमारा दुश्मन छो आने तमे तमारू कल्यान करवामा मदद रूप थाओ तमारी जातनों तो तमे तमारा मित्र छे सवती पहला आपड़े आपड़ा दुष्मन बनिये छे त्यारे बीजाने दुष्मन बनवानों मौको आपिये छे जो तमे तमारा मित्र हो ने, तो तमारा दुश्मन बनवानों कोई ने मकोना मने तमे जो तमारा मित्र थही जाओ, तो पछि दुनिया मा बधाज मित्र थही जाओ तकलिफ है छे, मानस पोतानू कल्याण करवा मा तत्पर न थी जो मोटा भागे दिवस मा एवाज काम थाए छे जेना थी आपणू पतन थाए आपणेज आपणा सत्रू बनेलाव ये छे अने गणी लामी चर्चा करीशे काये मित्रने सत्रू मा कौन पतानू मित्रने कौन पतानो सत्रू आपने जापनु जारे चिंतन करीशू तो आपने समझावा लाक्षे के अमेशा हुँ मारो दुश्मनत बनेले रहेलू छो मारो मित्र पोते नथी थाई शक्यों आगण परमात्मा भक्त केवो होए माना आप मान योहो जे बजा मां समान रूपे रहे चे एज साचा आर्थमा भगवान नो भक्त चे एम कई आगण सातमा श्लोक मां भगवान समझावे चे के एक भक्त एक योगी कई रिते रहे चे युकताहार विहारस्य सत्तरमा श्लोक मां परमात्मा समझावे चट्ठा द्याइवा सत्तर मस्लोग योगी कई रिते रहे, भक्त कई रिते रहे योग्य आहार विहार, योग्य चेष्टा, योग्य निंद्रा जीवन मां जनशिस्त न थी बगति मा योग मा पड़ागण नथे जैए शको योग मारग मा पश्टाइँ यम नियम आसन अब दू पहला आवे केटलू खाई शको छो ए महत्वनू नथे केटलू खाऊ जोई है ए समझण महत्वनी चे केटलू जागी सको ए महत्वनू ताकात बतावनू योग्य नथे केटलू जागवू जोई है केटलू सुई सको छो ए महत्वन नथे केटलू सुवू जोई है ए विवेक महत्वनू जेना जीवन मा दरेक कार्यों मा विवेक नथी ए विवेक सुन्य व्यक्तिनु पतन थाएशे अन एटला माटे आटली सुद्धी जरूरी छे आहर सुद्धी, व्यवहार सुद्धी, विचार सुद्धी, आचार सुद्धी अब दनी सुद्धी जो येशे गंदू जल पडियू होए एपीले एपशु चोखा करवानों विचार करे कि आरे विले गाली लव ए मानस पड़ पवित्र तानों विचार करे ए वैश्नव उतों वैश्नव ताने मानव तानी सर्वोच उँचाई मानुच वैश्नव ताने एक अवस्था मानुच वैश्नव एटले कंटी पेरेद नहीं पड़ मानवतानी जे सर्वोच उचाई पर बेठो छे ए वैश्णवता एटले वैचारिक, बाउध्धीक, व्यवहारिक आ बधानी उचाई अन्य ए उचाई जे सिद्ध करे तो मानवता वैश्णवतानी अवस्था पर पहुँचे चे आचार सुद्धी, विचार सुद्धी, व्यवार सुद्धी, आहार सुद्धी अब दानी सुद्धी नो विचार पुष्टी मार्ग माँ चे गणिवार लोकों का तमारा पुष्टी मार्ग माँ बवारे गड़ी आद दोन, वस्तु दोन, अड़ता नीन, पेलू करता नीन, पर कौरोना में बजाने समझाई गव। पांचो वर्ष थी कहिए जाद दूओ, आद दूओ, आद दूओ, नता मानता, बद्धा धोता थाई गया, जो बलाकलों मजाक करता, अब उस्टी माँगना लोको बारे गड़ी बहु हाद दूएओ, तो दरेक नुचे नुचे दूओ, परमात्मा समझाऊता कहे, यतो यतो निश्चरती मनस चंचल मस्थिरं, ततस्ततो नियम्यें तक आत्मन नेव वशम नहे, आँ मन अती चंचल छे, आने जाजाए भागी रहुँछे, त्या त्या थी एने निरुद्ध कर, एने रोक, आने एने परमात्मामा महाप्रोजी पन सेवानी येज व्याक्या करेजें, चित प्रभु मापरोवावू, एनू नामत सेवाचे, सेवानी व्याक्या महाप्रोजी एमनती करी, शिंगार दर्वा, भोग दर्वा करवा, सेवानी व्याक्या महाप्रईशू करेजे, चेतस्तत प्रमनम सेवा, चित प्रफुमा परोवावु एनू नामत सेवा चे अश्य बगवान पड़ क mans prepot ऑन मन चंचल छेए लुकों जाने मुटा भागे आ प्रश्ण मुट पो मन एक आग्र करू'M करू'm मन स्थीर केम करू'm मन स्थीर केम करू'm मन स्थीर केम करू'm मन नी व्याक्याच शास्त्रों माशु करी संकल्प विकल्पात्मक मना हा संकल्प विकल्प करें यनू नामज मन छे चंचनत खराब नथी यनि दिशा खराब है जिए बस چंचनत भले रही पड़ेनी दिशा बगवान तरफ लगाव जो येले संकल्प करे तो है भगवान माटे ने विकल्प करे तो है भगवान माटे ठाकवर जी ने आजे सीरो धराव के खीर धराव ना सीरो धराव संकल्प परमात्मा संबंदी ने विकल्प परमात्मा संबंदी ज़ंदो माद चंद माद हेल्धी मन चंचल जो है अईया स्थीरता बहु महत्वनी न थी अने प्रभूमा लगावू छे तो प्रेम प्रक्टाओ मनने पकडवानी कोशिष न करो मनने पकडवानी जैसे ट्लू वधारे चंचन थे जैसे वधारे भाक्षे पर मन क्या स्थीर रहे जया तमारो प्रेम होए जया तमारो लगाव होए जेटलो प्रभूमा प्रेम बच्चे न जाको मन लाग्यो गोपाल सो ताही और कैसे भावेरी लेकर मीन दूद में राखो जलबीन सचु नहीं पावेरी मन स्थीर करवानो एका जुपाए प्रभूमा अतीशे प्रेम करवा लाग जया प्रेम होए छे मन त्यांज होए छे माने बाड़क माँ प्रेम होए बरे रसोई करती होए और ड्रोइंग रूम माँ गोडियू होए त्या बाड़क खले ने तो रसोडा माँ माने खबर पड़ी जए कांगे नो मन त्यांज होए येट प्रभु मा प्रेम केम बदे एनो प्रयास कर जो, मन केम लागे नी मेहनत ना करता, अंग प्रेम प्रक्टी गए उने पसी मन लगाड़ू नी पड़े, मन तिया जह से, तो आ मन चंचल छे, एने रोको, आने रोकी ने परमात्मा तरफ रोको, लगाओ, एमा जेनों कल्य आन्चा एम कई आगल आगलना श्लोक मा त्रीसमा श्लोक मा प्रभु सम्झावता कहे। कर दो ंब्स्यामेष में नाश्च्याँ में तعمति जय निफ भुटा रागवान गर्ष natomiast कि पढो भक जे बद्धा मामने जियु पहली अवस्ता COR झे तक है कोई फोटा आपे एंग जे कोई मुर्थी आपे एंगे एए य जे जेवाब बॉंबे नी बस जेवाब भरेला हो है कि से जहलाओन मंदी तो चारपांत देवता होता हम गुलांटी माडिन पड़ी जए जो वन्ननी आदर्नी तो बधाच्य ने कोई ना न थी पड़ एनो अर्थी जराए न थी तो कि जे आपे मुर्ती मंदीर मां जे आपे कर्वानू वारे वारे भगवान बदलतों न निटरः आखिसा थे। वार प्रमाने भगवान नखकी था कि हाजे कौने भग़ लागवान। अरे न यह नितने मु यấोद आझू मेरे टिहारे ही लाल लड़ावन को। हम रोज रोज वार जोहिन लख्की करों आजे कौने बगे लागी शाह माटे बधा महान चे कोई ने नानों के मोट करवात पदि करदो पड़ आपड़ी साधना नू शूँ आपड़ी आराधना नू शूँ क्या सुधी बधाने सारा थवा माट जिंगी गुमावी दई तो पचिए जाले, एक वार मंदीर मारा आखे आखे हैं पचिए हटावानी ताकात कोई नहीं ना होगे, पचिए हम लागे, जो खसेड़े आ तो गया, पचिए आ मारू बगाडनाक्षन पहला मारू पचिए तो मंदीरे जता है बीक लागे, के जो कोई रही गयो तो बारू मंदीरे जही एक मात्र एवी जग्या चे बगवान नी, के जया जही ने निर्भाय थावाए, तो पचिए मंदीर कें के वाए, अभयम सत्व संसुद्धी, जे निर्भाय था आपे बगवान, और स्वार्थी लोकों बगवान नामे आपन न डरावे चे, आवी रमत न करो तमारा अध्यात्मिक जीवन साते और तमारा जीवन साते नी रमत ने, तमारी सपल, शद्धा नी विखरी नाखवाणी बहु मुल्यवान ने, यह वेडफो नए, हैनि क्या लगावी, क्या इन्ने दिशापवी, क्या इन्ने समर्पित करवी, आ जीवन नी रमत न बनाओ, कोई ने खोटू ने भगवान ने बजे एना पर तो देवताव पुष्प रुष्टी करे बदा अभी आवी ने देवकी जी ना गर्मा आवे ने तो बदा देवताव पुष्प वर्षा करे अन आगल बगवान समझाव से क्याम बधे भटकवा जाए एने शू मढ़े एने काई न मढ़े ए अल्प फडपन अल्प समय सुधी नू जोए छे अन एपन हूँ आप उछे एटले कोई दिशाज लक्की होवी जीए पोतान आध्यात्मिक जीवन में ब्रह्म समन लिदू कहूं प्रभु ने एक रिष्ण उतारो थयो तो एना थाई ने तो बताओ एने पामी ने तो बताओ पहला जे कोर्स माँ छे एटलू तो बढ़ी लो पछी बारनू आची सू पर कोर्स नू छे नथ अपने त्या देवता छे पित्रू छे देवता छे अवतार छे ने ब्रह्म छे जे जेने भजे एने पामे अगडाव से यो यो याम याम तनुम बक्त शृद्धार चुतमिच्चती तस्य तस्याम चलाम सद्धाम तामेव विद्धाम्यम जेने बच्छो ने बगवान एमा शद्धा तमारी द्रड करिनाक्षा अर पचि एनेत पाम्षो नेटलूज पाम्षो पुर्णा अनंदो हरिस्तस्मात कृष्णे व गतिर्मामा गणी गणी ने आपे देवतार अने अगणी तापे परमात्मा राई जितनी सेवा को फल मानत मेरू समान तो जेवू भजशो एवू पाम्षो एटा नक्की करो कौने पाम्वा चे तमारे अन ए नक्की थाशे पचि तमारी साध्ना नक्की थाशे पचि तमारो गरंथ, तमारी माला तमारी आराधना, तमारा पाठ पचि बद्धू नक्की थाशे गणिवधी चर्चाओ छे तो आम जे बधा मा मने और मारा मा बधु जुए एटले साधना करवी जो दस जग्याए दस दस फुट खाड़ो खोदो तो पाणी न निकले एक जग्याए सो फुट को दिये तो पाणी निकले भक्ति नो विस्तार न वधार हो भक्ति मा उंडाण वधार हो वले कुष्टि मार गी संग्ति भी *** झाली जर न ँड मारे तयाण स्रिनाज जी नू चित्र जी पुष्ठावे पिलां तया गिर जी जोया है अवे गिर्राज जी मारे पदा एज पदाए ख़र जी पदाए पर दे थिम्याट पंप थाड़ु सवरूप और था हुआ थाड़ु सवरूप वधारवा थी कहीं नहीं था विस्तार्न बधारो नई तो भक्ति विखराई जशे उन्डान बधारो ए लालन ने इतली शद्धाती सेवो के महा प्रभुझी न उत्सवावे तो एमना मुखारि इंतुम न मुख मा ऐमना जी देखाए mixture gost配 शिनाज सवावे तो लालन शिनाज सवा लाए तमारी निस्था दड़ अशे ने तो एज लालन तम ने सर्व सरूपव न उनुभव करावी देसे चड्धाज कमजर अशे और बधा सरूपव लई जाओ तो कोई सरूपवता नुभव ना नहीं करा विस्तार न गधारो उड़ा न गधारो जो है। जाँ निश्ठा चङर ठाकवरज यह पूरी कार। चोक असे बधाज आधर नियेचे अपिड़िटे सुछ नो अधर चे बहाप्रभाजी बैठक यात्रा में पने में धां रेया तक पाराने दो स teraz आधर किराचे, दरेक तरेन आधर किरयाचे वैश्णवे क्यारे पण कोई नू अनादर नी करो आ वस्तु अमेशा ध्यान दाती अनन्य तानो अर्थ कोई नो विरोध नथी थतो आ वस्तु नहीं समझो रे तो गणिवार पुष्टी बार्ग ने बद्नाम करी देशे क्यारे जीव मात्रनो आदर करो एव अपणा आचारिवे आपणने सिखवाड़ी चे यारे कोई नू अनादर न करशो बधाने रिस्पेक्ट आपता सिखो आदर आपता सिखो बधा बंदनी है चे प्रभूनी विभूतियों चे बधी ये विभूतियों नू सन्मान थाओ जी अपने प्रणाम तवाजी रिस्पेक्ट आपको वैष्णवे तो सकल लोकमा सहुने वंदे निंदा न करे के नीरे अपड़े त्या तो वैष्णो ताना लक्षन आपड़ने आपए चे तो आम एनो क्यारे नाश्थतो न थी जे बधामा मान मने जुए चे आगड़ पात्र इसमा श्लोकमा भगवानु वाच असंसयं महाबाहो मनों दुर्निग्रहं चलंग अभ्यासे नतु कौंते य वैरागेन चे गुरुयते अभ्यास द्वारा वैराग्ये द्वारा तारा मन्ने वश्करीने मारा मा लगाओ कोशिश कर पहली वार मां बजा सफड थे जाए जरूरी नती थोड़ी वार सेवा का अमारू तो मन लागे ले पाठ मुकी दी अमारू मन लागे पशी सेवा करवानों सुवर ले सेवा मुकी दी अरे आपनू लौजीक जखोटों छे मन नथी लागतु एटले माला मुकी देवात खोटी मन नथी लागतु एटले तो माला छे के माला द्वारा मन्ठा कोरजी मां जाए मन नती लागतू एकले तो पाड़ छे, मन नती लागतू एकले तो सेवा छे, मन लागीज जाए भगवान मा तो तो दी अंड आपने लॉजिक आज खोटो आपी एचे मन लागी जगए हुद ज़िए नो निरोध ठाकोरजी बाँ थे को तो आशकरण दाज जी तो सेवा पन पदरावी ने मान शीबा रहे था मन नथी लागतु एटलेद तो हाँ करवानू छे अनों आपने लॉजिक खोटी आवें नथी लाँकतू एटले मुखी दो अरे, मन नथी लाँकतू एटले माडा करवानी चीशव जोती माडा थकी जितकी माडा थकी मन ठाकोर जीमा जाएं मन नथी अपत कर्वानाची लोग है पाठ नथी आवड़ता एकले नथी करता रहे, मुकी देशो तो थो नथी आवड़ता, तो बेवार वधारे करो, तो जल्ली आवड़ी जशे, मुकी जशो तो क्यारे नहीं आवड़े, आत एमत थे, कोई एम के वन तरता आवड़ी जाए, पाक्कू, पशीत पाणी ने माद ट्यूअ, कि वन गूषिस जी तो हम आवड़े, तो बेल्य करको पाओड़े, तो कला थे, कर लूँ जवार है, पार नहीं करो क्यारे नहीं आवड़े, शरु करो, पहला ख़दार, पहला ख़दार, शिंगार अड़ा थे, शिंगार अढ़ा तशे, करता-करता नथी, था कोर्जित सिख्वाडता होई छे हो बदू एक बार करवा लागिये ने दिरे दिरे प्रभु बदू सिख्वाड़ी देया पड़ अहिया प्रभु सुन्दर रीत्या बातने सम्झावे छे अगल सुन्दर रुपदेश आपता एक तालिस्मा श्लोकमा श्रि भगवानु वाचा प्राप्य पुन्य पृताम लोका नुशित्वाशा श्वतिस्समा सुची नाम श्रिमतां गे योग ब्रस्टो विजातु जो मैं वाद करीन के वैश्णो कुलमा जन्मत हयो एक केवल को यकस्मात नदी भगवान पोते कहे छे कि आओ जे योग ब्रस्ट छे जेडे मारा माटेज कर्मों करया छे भगवत प्रितियर्थ कर्म करता करता जे सदा रहो छे ये अनेक समय सुधी स्वर्गमा सुखो भोग जी वाद जयां भक्तिनी बधी जनु कुलता छे एवा सुचीनाम श्रीमताम के जोग बरस्टो भी जाये तै अन्य एवो योग बरस्टा आत्मा हूं एवा पवित्र श्रीमंत ने त्या एनों जन्मा पूशुँआ कि जया भक्ति करवानी बधी सुविधायने पराप्त थाए एम भक्त नो जन्म ए भगवान नो आयोजन छे आगल 46 मा श्लोक मा आध्यायने विराम आपता बर्मात्मा बोलिया योगी नामति सर्वेशाम मद्गते नांत रात्मना स्रत्धावान भजतियो मा समी युटतमों नत है सर्व योगियो मा सर्वती प्रीय मने कौण छे तो परमात्मा कहे छे जे मारा रदय थी मारा साथे जोडायो छे पुतानू चित मारा मा परोवी लिधू छे एज परम्योगी मने प्रीय छे एम कहिना अध्यायन विराम आपयो ओम तत्सदिति शिमद्वगित गीता सूपनी सच्चु प्रह्म विद्यायाम योगे शास्त्रे कृष्णा अरजुन संभादे आत्म सैयम योगो नाम सष्टो अध्याया बोलो कृष्ण का निया लालगी सब्तम अध्याया ज्यान विज्यान योग श्रिभगवान वाच जे अनन्य प्रेम थी मारा माँ चितने जोडेलो छे एज मने जानी शके छे कांके नू मन मारा माँ परवायलो छे एम कहता तेर मां तीजाश लोक मां परमात्मां सुन्दर इते समझावता कहे मनुष्यानाम सहस्त्रेशु कस्चिद्यतति सिद्धये यदतामति सिद्धाना कस्चिद्मां बेति तत्वता मनुष्यानाम सहस्त्रेशु कस्चिद्यतति सिद्धये अख्यारो मनुस्व्व माति कोई एक मने पांबानो प्रेयास करे अने ए प्रेयास करता करता साचा अर्थ मां तत्वत और से अन्मने जानी शके अने प्रभुना स्वरूपने जानी शकाए, केवल जीव बुध्धी थी प्रभुने जानवा संभव न थी, यतो वा चो निवरतनते अप्राप्यधर मनशास अ dispel, यतो वा चो वाणी वानी बुध्धी आधी जनाती पर छा, यतो वाचो लिधर अधी जनाती पर छे, ये पर मौत व्यापेला परमात्मानु आपड़े अनुभव करीशक्ता नथी। एनु कार्ण सुछे। तो ये कार्ण बतावता चौद माश्लोप माँ परमात्मा बोल्या। दैविये शागुणमाई मममाया दुरत्यया। मामी वये प्रपत्यंते माया मेता तरंतिते। अने ये छे भगवाननी माया। जे छे एने छुपावे नथी एने बतावे ये भगवाननी माया। के वी छे दैविये शागुणमाई मममाया दुरत्यया। जेने तर्वी खूब कठीन छे एवी मारी माया छे। माया थी तर्वू बव कठीश नंके शे दैवी पासी गुड मै चे एने जानवू कठीश न पासी तर्वू कठीश ये परण तरी शके छे मामे वह ये प्रपद्ध जे मारा चे ए तरी शके चे एट तो आपने ब्रह्म समन लेती समय भगवान ने सुखल ए क्रिष्ण मुढ त पकडवा जाड नाखे अने जे माची मार जी माचली ओ दूर भागे बद्धी जाड मा पसाई जाए पर होस्यार माचली ओ यह ने दूर न भागे यह माची मार ना पग पासे आवी न उभेरी जाए अने जे पग पासे आवी जाए यह बची जाए अने बाकी बद्धित यह मारा छे इत तरे शें जिम कुईना घरे जाओ तमें अने कोई कुट्रू पाड़ी हो यहां दर्वाजों खोरो यह तो पासे दर्वाजों बनकर इन बार आवी जाओ तुमेशु करो जैने मडवा कहा हो यह मित्रने नाम पोकारो जोरती यह वार लगाओ चिराक भाई आम जोरती बुम पढ़ो यह चिराक भाई सुके टॉमी जाक उतरा नाम बोला विले दोड़तू दोड़तू आवे एमना पग पासे बेसी जाए आने तमें दर्वा जो खोली ने अंदर घुसी जाओ एमज भगवत दाम्मा जवानो तमें प्रयास करो आने जया द्वार खोली अंदर जवा जाओ एमाद भगवाने छोडेली माया बस्ती बस्ती आवे दई भी एशा खुण मई भमाया दुरत्या एम लागे के आमा फसाइजी खई जशे एटले तमें शू करो एहरी जाप उकार करो एले भगवान सू करे माया एले माया दोड़ती दोड़ती आवे अने तमने गोलोग धाम मा प्रवेश मड़ी मामे वये प्रपध्यंते माया मेताम तरंती ते प्रभु ना थाओ एना नाम नो पुकार करो एनी सेवा मा जुड़ाई जाओ अने प्र आपड़े आ बधू करी ने सू करवानू छे बस एटलू प्रभु ने अनुभव ने एह प्रभु तमारू बध्धूज करशे अगल आउसे अनन्याशिंतें तो माम ये जनू पार्सते तेशाम नित्या भियुक्ता नाम योग अक्षे मंबहाम येनू बध्धूज हूं करूज जे मारो थेई जाएशे एले प्रभु ने इतलो एसास कराओ तमारा सिवाय अमारू कोई नथी बस आटलू जो प्रभु ने थाइगाउने तो तमारू सघळू एकार शे एम प्रभु तारना राचे आगल पंदरमा श्लोक मा परमातमा सुंधारी ते समझावता परमातमा समझावे चे के कोन मारो अनुभाव करी शेके मने जानी शेके अने बाकी तो जरी मु माया वड़े जेनु जनु जनी समझ हराई गई चे ने जनी बुद्धी हराई गई गई छे एक यारे मने भजी शक्ता न थी तबे जे माया थी आपलावित छे हरीना ये विनिर मुक्ताते मगना भव सागरे बगवाने जनु हाथ छोड़ी दिदो है ने इस माया मा खूपी ज गया करे चे अने भगवाने जने छोड़ी दिदो छे माया माचे खुपाई गयो छे ए भगवान ने भजी शक्तो न तम एने गमे तिटला लौजी कापो गमे तिटला प्रसाद खरा खवडाओ एना माटे गमे तिटला यमनाश्टक करो पर प्रभुय इच्छी चे कि आना म नाम आवू जो ये तो गमे तिटलू करो तो एना मुखमा भगवान नाम नहीं आवे महाप्रभु जी समझावे चे ब्रभुय सुष्टी नू सर्जन तो कर्यूं पंत्रन रिते कर्यूं पुष्टी मरियादाने प्रवाई अने प्रवाही सुष्टी बगवाने संसार चला वा माटे प्रक्टावी चे तो एने भगवान क्यारे याद आउता नथी गमे तेटलो प्रयास करो स्वें महाप्रभुजी अरी राही जी पर समझा बे प्रकारना प्रतिबंद चे एक जीवकृत और बिजू भगवत कृत प्रतिबंद इटले के भगवान जीचता होए के आना हाथ नी सेवा मारे लेवी न थी तो तमें गमे तेटला प्रयास करो पड़ तमें सेवा नहीं करी शको तो प्रभूज तमार हाथ नी सेवा लेवा न थी इचता जहने सेवा इकले कि वर क्यां करुष्ण है, कजिन कि अने यह कistent? एने भगवत प्रेम थतो न थी, जाकतो न थी, सोड मा शलोक मा प्रभु भक्तो ना परिचयापता बोलया चतुर्विधा बजनते माम, चार जनाने भक्तों कया, चार प्रकारनना भक्तों मने बजना राज चतरविदाव जन्ते माम जना सुकृतिनों अर्जुनों कया कया आर्तों जिग्यासु अर्थार्थी ज्यानी चभरतर्शवार्थ चार प्रकाराव भक्तों ना चार रीते वर्गी करन ठाकोर ये करी दिदा सौती पहलों आर्त भक्त दुख पड़े दोडी ने परमात्मा पासे जाए जीव गयों चे स्वार्थ थी पर भगवान एने तर छोड़ता न थे आर्त भक्त कहें जम गजेंद्र द्रावपदी आदी नी कथा जो तमें गजेंद्र जयरे डूबवाल आगयों स्वजनों छोड़ी ने भागी गया कोई आजू बाजू ना रहूं अने डूपता डूपता छेले सूड थी कमड लिदूं हे हरी करी ने पुकार करयों परमात्मा गरूड परसवार्थी ने आगया उद्धार करें आर्त भक्त दुख आवे अने दुख आवे ने तो बीजे बदे फाफा मारवा करता बगवान पासे मांगी लेव सारी अन्याश्रे करता सकाम भक्ती सारी गमे त्या जईने हाथ फैलावा करता मांगया वगर नथी रहवातू तो प्रभू पासे मांगी लेव पुष्टी भक्त न निश्काम भक्त बनू तो कठीन छे बधा निश्काम भक्ती करी शक्ता ना थी पण कामना साथे पन भगवान ना शर्ने आवयो ने यले भगवान तो एने पन भग्त चकाये छे आर तो जिग्यासु जानवानी इच्छा वाड़ो जानवान इच्छा जिग्यासा जैने अनेक प्रकानी जिग्यासा हो छे बगवान कई रिते शुष्टी नू सर्जन कई रिते तत्वत महत्म ग्याना बदू जानवान इच्छा वाड़ो जिग्यासु तो जो अर्थार थी कोई न कोई कामना लईने बगवान पासे जना रह मांगवानी इच्छा छे त्यास दी भक्ती नहीं था मैं यह ले कहूं सब कुछ मांग लिया है एक तुझको मांग कर सब कुछ मांग लिया है एक तुझको मांग कर उठते नहीं है हाथ मेरे इस दुआ के बाद तने मांगी हूं तो बध्धूज मड़ी गयो। अवे बीजू सु मांगो। जैनू बध्धूज छे ए तमारो थाई गयो। तो बीजू मेडवबानू सु बाकी रे। पण जे सकाम भावती पण जाये छे। भगवान एने पण अर्थार्थी भक्त कई गड़े लगाड़ी लेचे। चल कामना साथे आवेव। पड़ मारी पासे आवेव छे। कोई पण भावे भगवान पासे जाओ। त्या पंचाध्याई मा पड़ कहो ने। कामम, क्रोधम, बयम, स्नेहम, ऐक्यम, सवर्दमेवच, नित्यम, हरव, विद्धतो, यांती, तन्मय, तामिरे। कोई पण भावे भगवान ने भजो, भगवान तो सगडा मनोरतो पूराच करवावाराच। अर्थार्थी भक्त। कोई न कोई अर्थ। इटले आपड़े त्यां कहिए जनापड़े। जनापड़े कोई आपड़े। तो कोई नकोई कामना ने बहगवानने नहीं कही तो कोणने कहीशन, मान दिल क्या खोले उत्तम लक्षण वक्तनाए आई छे, कि बदू सहीले वुँ पन प्रभूने नहीं कहें प्रभूने श्रम थायेवं नहीं करें परहलाज जी पासे पन मांगवानु खगवाने कहूनु कईक मांग परहलाज जी ये कहून तो एटलुज मांगू छो कि परभू एवी कृपा करो कि आज पछी क्यारे पन आपनी पासे मांगवानी इच्छाज न थाए एवा अशिरिवाद आपो आभक्त नी मांग जुए अन्चेल लो कहू ग्यानी मने जाननारो तत्व थी महत्म थी स्वरूप थी तत्व ग्यान महत्म ग्यान ने स्वरूप ग्यान तीनो प्रकार से मुझको जानने वाला एवा चारे भक्तो च तुर्विदा पजन्ते माम जरा सुकृतिनो अर्जुन आर्थो जिग्यासु अर्थार्थी च ज्यानी च भरतर्शव एम कहता प्रभु कहवाला गया चो वागी गया चा तो आजनी कथाने विरामतर पलेजेए काले आरितेज आपणी कथा अगल वत्ता वत्ता परंदिवस सुधी अधारमा ध्याय सुधी आवी आने यत्र योगेश्च्वर कर्ष्ण यत्र पार्थो धनुर्दरह तत्र श्री विजयो भूत्र दुर्वा नितिर मतिर्मम त्याँ आजने आपड़े विराम करेशों आजनी कथाने विरामत आपता बोले गोवर धन्नात की वल्लभाधी गंगा मैया की गीता मैया की गोपालाल प्याने गीजे